Hello guys, hello hello hello, what's up, क्या हाल चाल है सबके? I hope यार सब लोग अच्छे होंगे। This is your NV sir and let us get started. ठीक है, 3D geometry का JEE Brief आज हम करने वाले नए सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो डेफिनेटली एक बार फटाफट मुझे कंफर्म कर दो, यस आवाज आ रही है, audible, visible, so that we can get started. ठीक है, तो क्या हाल चाल सबके, बढ़िया चल रहा है सब कुछ? यस, I hope कि आप लोगों की जो तैयारी है वो एकदम धुआंधार तरीके से चल रही होगी। ठीक है, यस यस यस, आवाज आ रही है सबको? Fine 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 fine, start करें। 3D geometry का JEE Brief आज हम करने वाले हैं, तो डेफिनेटली मतलब सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स को हम यहाँ पे कवर करेंगे till your JEE Mains level. अपनी जो JEE Brief की सीरीज है that is definitely for JEE Mains. ठीक है, एंड यहाँ पे हम जो अपना नया सिलेबस आ चुका है जेईई 2024 का, उसके अकॉर्डिंग जितने भी टॉपिक्स है, हालांकि यहाँ पे आपका प्लेन डिलीट हो गया है, तो आपका ऑलमोस्ट मतलब 50% सिलेबस तो रिड्यूस ही हो गया है। ठीक है, तो आपको पूरा पूरा चैप्टर देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। If you are preparing for JEE Mains, तो आपको खाली लाइन वाली जो कहानी होती है ना, equation of straight line, perpendicular distance from a line, line वाले सारे टॉपिक अपने को पढ़ने हैं, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस वगैरह वो सब कुछ हम पढ़ेंगे। बट प्लेन आपका डिलीट हो चुका है, तो इक्वेशन ऑफ प्लेन और उसमें भी मतलब प्लेन में भी बहुत सारी चीज़ें थी, तो वो सब डिलीट हो गया, फैमिली ऑफ प्लेन्स वो सब आपको नहीं पढ़ना है। ठीक है, तो काफ़ी अच्छा हो गया है, अच्छा या बुरा ये तो पता नहीं, बट हाँ एटलीस्ट आपका सिलेबस रिड्यूस हो गया है, तो काफ़ी सारी चीज़ें अपने को कम पढ़नी पड़ेगी, है कि नहीं? चलो ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। ठीक है, एकदम बेसिक से ही स्टार्ट करेंगे, तो आप टेंशन मत लेना। आज की जो क्लास है वो लगभग 2 से 2.5 घंटे की चलेगी, जैसा हर सेशन आपका होता है JEE Brief में। ठीक है, तो डेफिनेटली थोड़ा सा पेशेंस मेंटेन करना, जिनको बेसिक बेसिक आता है उनका एक बार रिविजन हो जाएगा, जिन्होंने एकदम ही नहीं पढ़ा है तो डेफिनेटली हम एकदम बिगनिंग से ही सारी चीज़ें पढ़ेंगे। ठीक है, स्टार्ट करें फिर। ठीक है, चलो तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले 3D geometry vector algebra का लेक्चर अगर किसी ने नहीं देखा है तो वो डेफिनेटली हो चुका है, वो भी आप एक बार देख लेना। बट 3D geometry जो है, 3D और वेक्टर दोनों मिला के यहाँ पे आपका वेटेज भी बहुत ज़्यादा है। ठीक है, तो वेटेज की बात करें तो डेफिनेटली यहाँ पे 3 से 4 क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। हालांकि अब आपका सिलेबस रिड्यूस हुआ तो हो सकता है कि थोड़ा सा वेटेज भी इसका रिड्यूस हो जाए और इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए बाकी सारे चैप्टर्स में, या ऐसा भी हो सकता है कि रिड्यूस्ड सिलेबस से भी उतने ही सवाल आएंगे जितने पहले आते थे। तो अब ये तो जब पेपर होगा तभी पता चलेगा, किसी को भी नहीं पता है। ठीक है, बट आप डेफिनेटली ये एक्सपेक्ट करो कि जितने ज़्यादा सवाल आए उतना हमारे लिए तो अच्छा ही है, क्योंकि 3D geometry बहुत चिंदी चैप्टर है, बहुत ही सिंपल चैप्टर है। यहाँ पे आपको ज़्यादा एफर्ट नहीं मारना पड़ता है और आपके नंबर कंफर्म होते हैं। ठीक है, तो डेफिनेटली अगर आपने इसको ढंग से पढ़ लिया ना तो आपके मिनिमम 2 सवाल तो कहीं नहीं जाएंगे, है ना। और 2 सवाल मतलब बहुत बड़ी बात होती है। आपको पता ही है मैथमेटिक्स के पेपर आजकल ऐसे आ रहे हैं कि मतलब अगर कोई बच्चा 13, 14, 15 सवाल भी कर देता है ना तो उसकी 99% परसेंटाइल आ जाती है, है कि नहीं? तो डेफिनेटली 2 सवाल बहुत बड़ी बात होती है, स्पेशली मैथ्स जैसे सब्जेक्ट में। ठीक है, तो यस, इसको अच्छे से पढ़ने की कोशिश करो, सिंस वेटेज भी अच्छा खासा है और सवाल आते ही आते हैं और सिंपल सवाल ही इसमें बन सकते हैं क्योंकि इसमें स्कोप ही नहीं है। ये कैलकुलस थोड़ी है कि भाई ऐसा फंक्शन दे दिया जिसका ग्राफ ही नहीं बना, नहीं है भाई, ये कैलकुलस नहीं है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री भी नहीं है कि भाई इतनी लेंदी इक्वेशन दे दी कि सॉल्व ही नहीं हुई। <laughs> ठीक है, तो ये 3D geometry है, डेफिनेटली यहाँ से आसान क्वेश्चन ही आता है और भर भर के भी आता है। ठीक है, तो इसीलिए अच्छे से पढ़ लो, ढंग से पढ़ लो, तो डेफिनेटली आपके मतलब मिनिमम दो सवाल तो आप मान के चलो कि कंफर्म हो सकते हैं। ठीक है, अच्छे से पढ़ा है तो। ठीक है, चलो, है ना सर, लंच कर लिया क्या? हाँ, मैंने तो देखो अपना लंच कर लिया है क्योंकि मुझे पता था कि यार क्लास लेनी है, तो क्लास से जस्ट पहले ही अभी अभी मैंने अपना जो लंच है वो कर लिया। आप लोगों ने नहीं किया है तो आप कर लेना, बाद में कर लेना या देख लेना, बीच में थोड़ा सा ब्रेक लेके कर लेना। ठीक है, यूट्यूब है तो यूट्यूब पे तो यार मतलब फुल फ्लेक्सिबल होता है ना, अगर कोई बाद में देखना चाहे तो भी देख सकता है, राइट। चलो तो स्टार्ट करते हैं। ठीक है, सबसे पहले 3D geometry की बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी तीन एक्सिस। पहले एक्स एक्सिस वाई एक्सिस था, लेकिन अब एक्स एक्सिस भी है, वाई एक्सिस भी है और जेड एक्सिस भी है। ठीक है, एक्स वाई और जेड। और ये तो आई थिंक हमने कल भी पढ़ा था कि भाई जब भी आप एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस को ड्रॉ करते हो ना, तो हमेशा आपको ये ध्यान रखना है कि एक्स क्रॉस वाई जेड के बराबर आना चाहिए। ठीक है, एक्स क्रॉस वाई करने पे जेड एक्सिस आपका जो है वो बाहर की तरफ होगा। तो जब भी हम थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री की बात करेंगे, यहाँ पे तीन कोऑर्डिनेट एक्सिस होती है, तीन कोऑर्डिनेट प्लेन्स भी होते हैं। कौन कौन से कोऑर्डिनेट प्लेन्स है? जैसे एक ये प्लेन हो जाएगा एक्स वाई प्लेन, एक ये वाला प्लेन हो जाएगा वाई जेड प्लेन, ये एक्स वाई प्लेन है, ये वाई जेड प्लेन है, और एक यहाँ पे भी एक प्लेन आ जाएगा ना, ये है आपका एक्स जेड प्लेन। तो टोटल अगर 3D geometry की बात करी जाए, total three coordinate planes are there, three coordinate axes are there, और आठ ऑक्टेंट होते हैं। जैसे पहले हम क्वाड्रेंट पढ़ते थे ना, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस अगर आप ड्रॉ करोगे तो मान लो ये एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, इसको हम बोलते थे फर्स्ट क्वाड्रेंट, इसको हम बोलते थे सेकंड क्वाड्रेंट, इसको हम बोलते थे थर्ड क्वाड्रेंट, इसको हम बोलते थे फोर्थ क्वाड्रेंट। अब देखो ये ऑक्टेंट वगैरह ये जो सारी चीजें होती है ना, उसके ऊपर ज्यादा मतलब जो जेई वाले बच्चे होते हैं ना वो उतना ध्यान नहीं देते क्योंकि ये सब एनसीईआरटी में है। लेकिन आजकल आपको पता है कि यार सब कुछ एनसीईआरटी बेस हो रहा है, धीरे धीरे मैथमेटिक्स सिंपल हो रहा है। ठीक है, तो मतलब अगर ऑक्टेंट के ऊपर भी कोई सवाल आ गया ना तो आपको सरप्राइज नहीं होना चाहिए, तो आपको पता होना चाहिए। जैसे आठ ऑक्टेंट होते हैं, आपको पता है फर्स्ट कौन सा, सेकंड कौन सा, थर्ड कौन सा, फोर्थ कौन सा है। मैक्सिमम जेई एस्पिरेंट को ये पता ही नहीं होता है। पढ़ लिया पूरा चैप्टर पढ़ लिया, सब लाइन प्लेन सब पढ़ लिया, लेकिन यही नहीं पता है कि ऑक्टेंट कौन कौन सा, मतलब कैसे उसका नामकरण करते हैं। जैसे यहाँ पे फिक्स होता है ना, इसी को फर्स्ट क्वाड्रेंट बोलते हैं, इसी को सेकंड क्वाड्रेंट बोलते हैं, इसको आप थर्ड क्वाड्रेंट नहीं बोल सकते हो, फिक्स होता है। तो वैसे ही यहाँ पे अगर आप डायग्राम देखोगे ना तो टोटल आपको आठ ऑक्टेंट दिख रहे होंगे, चार ऊपर देखो, चार खोखे आपको यहाँ पे ऊपर दिख रहे हैं, एक ये आगे वाला, एक इसके पीछे वाला, तो दो हो गए, एक यहाँ पे तीन पीछे वाला और ये आगे वाला, तो एक दो तीन चार ऊपर से देखो आप, और नीचे से देखोगे तो भी आपको चार दिखेंगे।
तो चार ऊपर है और चार नीचे है, है ना। अब इनका नामकरण कैसे करते हैं, यहाँ वाला जो होता है ना, यहाँ पे आगे वाला जो होता है वो फर्स्ट ऑक्टेंट होता है, पीछे वाला जो होता है वो सेकंड ऑक्टेंट होता है, फिर थर्ड ऑक्टेंट होता है और फिर फोर्थ ऑक्टेंट होता है। ये समझ में आया? वन टू थ्री फोर। आपको हमेशा एंटी क्लॉकवाइज जाना होता है, ठीक है। आगे ये वाला वन, इधर वाला, ये इसके आगे वाला जो होगा ना दैट इज वन, इसके पीछे वाला जो है दैट इज टू, ये वाला थ्री, ये वाला फोर। और सिमिलरली नीचे स्टार्ट होगा यहीं से, यहीं से स्टार्ट होता है और एंटी क्लॉकवाइज जाता है। तो जो आगे वाला है नीचे दैट इज फिफ्थ ऑक्टेंट, इसके पीछे वाला जो होगा वो सिक्स्थ ऑक्टेंट होगा। फिर एंटी क्लॉकवाइज आपको जाना है, ऐसे घूमना है, है ना। तो फाइव सिक्स, उसके बगल वाला जो वहां पीछे होगा मतलब बेसिकली दैट विल बी सेवन, और ये आगे वाला जो है दैट इज एट। समझ गया ना? आपको ऐसे घूमना है, आपको एंटी क्लॉकवाइज घूमना है। तो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, फाइव सिक्स सेवन एट, मतलब ये सब बेसिक एनसीईआरटी में है। तो अब देखो आपका पूरा सिलेबस ही एनसीईआरटी बेस्ड हो रहा है। तो पहले तो जब ये पढ़ाते थे तो ये सब बताते भी नहीं थे कि ऑक्टेंट और ये सब है ना। आठ ऑक्टेंट होते हैं, तीन कोऑर्डिनेट एक्सिस होती है और तीन कोऑर्डिनेट प्लेन्स होते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा जो बेसिक्स है दैट इज डिस्टेंस फॉर्मूला। हालांकि डिस्टेंस फॉर्मूला सबको आता है, राइट। जैसे मान लो एक पॉइंट आपको गिवन है two comma three comma five और दूसरा पॉइंट आपको गिवन है वन जीरो माइनस वन, तो आप इन दोनों के बीच में डिस्टेंस फॉर्मूला लगा के डिस्टेंस बता सकते हो। एक बार फटाफट बता ही दो, चलो ठीक है। तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको डिस्टेंस निकालनी है। डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है? डिस्टेंस फॉर्मूला यही है जैसे बचपन में पढ़ते थे ना, x one minus x two का होल स्क्वायर। सिंस यहाँ पे होल स्क्वायर है तो आप x one minus x two करो या x two minus x one करो, सब एक ही बात है। मतलब बेसिकली डेल्टा एक्स और ये डेल्टा वाई स्क्वायर करके ऐड करना है। अब एक नया मेंबर भी आ गया है तो z one minus z two भी हम करेंगे, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्या आ जाएगा, अंडर रूट ऑफ, यहाँ पे देखो टू है और वन है तो इनको सब्ट्रैक्ट कर दो ना, टू माइनस वन का होल स्क्वायर, समझ गया ना, थ्री माइनस जीरो का होल स्क्वायर। ये सब बेसिक बेसिक है, तो आई होप कि आप लोगों को ऑलरेडी आता ही है, ठीक है। तो ये आ जाएगा, देखो अब यहाँ से सॉल्व कर लो जो भी आता है, ये वन, थ्री का स्क्वायर नाइन और सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, ठीक है। तो यहाँ से कितना आ जाएगा, ये ये अल्टीमेटली आ जाएगा रूट ऑफ फोर्टी सिक्स यूनिट्स। ऐसे यूनिट्स वगैरह लिख दिया करो <laughs> है ना, हालांकि ये सब बोर्ड एग्जाम में काम आता है, बट हाँ जेई के लिए आपको डिस्टेंस फॉर्मूला एटलीस्ट आना चाहिए। उसके अलावा जो बेसिक है that is section formula. Section formula तो आप ऐसे ही याद कर लो, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। क्या करते हैं? क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो एक लाइन सेगमेंट है, लेट अस से कि ये जो लाइन सेगमेंट है ये पी क्यू है, ठीक है। ये वाला जो पॉइंट है this is three comma two comma minus one, और ये वाला जो पॉइंट है this is five comma two comma minus two. मान लो ऐसे आपको दोनों पॉइंट्स गिवन है, और फिर आपसे पूछेंगे कि एक यहां पे एक पॉइंट है आर जो इसको डिवाइड करता है टू इज टू वन के रेशियो में, तो इस पॉइंट आर के कोऑर्डिनेट्स बताओ। तो क्या करना होता है बताओ, सेक्शन फॉर्मूला मतलब क्रॉस मल्टी, इसके कोऑर्डिनेट्स निकालने अपने को आर के।
तो आर के कोऑर्डिनेट्स कैसे निकालेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करो। पहले देखो एक्स कोऑर्डिनेट पे फोकस करो, यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट ये है और यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट ये है, और क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया करो, टू इंटू फाइव है ना, यहाँ पे क्या आएगा टू इंटू फाइव तो टेन, और वन इंटू थ्री तो यहाँ पे थ्री आ जाएगा, और नीचे आता है एम प्लस एन, ठीक है, एम प्लस एन। तो आप ऐसे ही याद कर सकते हो, बेसिकली ये फॉर्मूला याद करने का तरीका है, है ना। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया करो। देखो y coordinate similarly two into two तो फोर आ जाएगा, और वन इंटू टू तो यहाँ पे टू आ जाएगा, और नीचे हमेशा एम प्लस एन आता है तो टू प्लस वन थ्री, समझ गया ना। सिमिलरली यहाँ पे टू इंटू माइनस टू तो माइनस फोर आ जाएगा, और यहाँ पे कितना आ जाएगा माइनस वन, ठीक है। ये और ये इनको मल्टीप्लाई किया और डिवाइडेड बाई थ्री। तो आप ऐसे लगा सकते हो सेक्शन फॉर्मूला। और कभी-कभी क्या करते हैं ना, एक्सटर्नल डिवीजन दे देते हैं, तो अगर एक्सटर्नल डिवीजन है तो ऊपर और नीचे माइनस माइनस आ जाएगा, बस इतना ही फर्क होता है। अगर इंटरनल डिवीजन है then this is the formula ना, M x two plus N x one divided by M plus N. ये सब हम बचपन में वैसे तो पढ़ ही चुके हैं। अगर एक्सटर्नल डिवीजन है तो बस एन की जगह माइनस एन आ जाएगा, एन की जगह क्या आ जाएगा माइनस एन, मतलब ऊपर भी माइनस आता है नीचे भी माइनस आता है। आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है लेकिन बीच में माइनस लगाना है, ऊपर भी और नीचे भी, नीचे भी टू माइनस वन आएगा, एम माइनस एन आता है नीचे भी, ठीक है। तो एक्सटर्नल डिवीजन है तो माइनस माइनस ले लो। Mid point formula, mid point के लिए एवरेज कर दिया करो, एवरेज मतलब three plus five by two आ जाएगा, सीधा सीधा मिड पॉइंट भी आप निकाल सकते हो। तो ये सारी बातें क्लियर है क्या, है ना। बेसिक्स अगर क्लियर है तो फिर आगे बढ़े, डिस्टेंस फॉर्मूला, सेक्शन फॉर्मूला, ये सारी बेसिक बेसिक चीजें तो आपको पता ही है, ठीक है। अब यहां से थोड़ा सा ध्यान से सुनना, ठीक है। ये भी हालांकि बेसिक ही है बट ये आपको तुरंत चमकना चाहिए। इसमें मैंने देखा है बहुत सारे बच्चे ना सोचने लग जाते हैं, समझने लग जाते हैं और उनको क्लिक तो करता है लेकिन डेढ़ मिनट के बाद <laughs> उतने में तो भाई केमिस्ट्री के सवाल हो जाते हैं, ठीक है। तो डेफिनेटली आप, आपको मतलब इसमें सोचने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। अगर आपको कोई भी पॉइंट गिवन है, फॉर एग्जाम्पल मान लो कि मैं आपको ऐसे ही रैंडम कोई भी एक पॉइंट दे दूं, समथिंग लाइक दिस, और फिर मैं पूछूं कि इस पॉइंट का डिस्टेंस बताओ मुझे एक्स वाई प्लेन से, है ना, find out the distance of this point from X Y plane, X Y plane. तो इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, ये होता है मॉड जेड, मतलब जो भी जेड कोऑर्डिनेट है उसका मॉड ले लो बस, जो भी उस पॉइंट का जेड कोऑर्डिनेट है ना उसका मॉड ले लो। मतलब इस केस में आंसर कितना आ जाएगा, आंसर आ जाएगा सेवन, समझ गया, सेवन यूनिट्स आप बोल सकते हो, ठीक है। तो फाइनली सेवन आ जाएगा यहाँ पे। मतलब किसी भी पॉइंट का डिस्टेंस अगर आपको निकालना है कोऑर्डिनेट प्लेन से, इसको क्या बोलते हैं, एक्स वाई प्लेन क्या है, कोऑर्डिनेट प्लेन है। अगर आपको एक्स वाई प्लेन से डिस्टेंस निकालना है किसी भी पॉइंट का तो वो होता है जेड कोऑर्डिनेट।
सिमिलरली अगर आपको इसी पॉइंट का डिस्टेंस निकालना है वाई जेड प्लेन से, तो that is nothing but mod x. Direct formula है, याद रखो, मतलब जो भी एक्स कोऑर्डिनेट है उसका मॉड ले लो। तो यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट है फाइव, उसका मॉड ले लो, क्योंकि डिस्टेंस है ना, तो डिस्टेंस नेगेटिव तो हो नहीं सकता है, ठीक है। सिमिलरली इसी पॉइंट का डिस्टेंस अगर निकालना है एक्स जेड पॉइंट से, तो जो भी वाई कोऑर्डिनेट है उसका मॉड ले लो। ये फॉर्मूलाज है, मतलब बेसिकली चमक गया ना। तो वाई कोऑर्डिनेट क्या है, थ्री, तो यहाँ पे थ्री आ जाएगा, चमक गया। तो ये तो फॉर्मूलाज हो गए कि भाई अगर आपको कोई भी एक रैंडमली कोई भी एक पॉइंट पकड़ा दिया, उसका डिस्टेंस बता दोगे आप। इसमें कुछ भी ऐसा डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, कुछ भी ऐसा विजुअलाइज करने की जरूरत नहीं है। बहुत सारे बच्चे मैंने देखा ना, इसको प्लॉट करने बैठ जाते हैं कि अच्छा ये वाला पॉइंट है, इसका मतलब पांच यूनिट चलना पड़ेगा एक्स के डायरेक्शन में, तीन यूनिट चलना पड़ेगा वाई के डायरेक्शन में, और माइनस सात चलना पड़ेगा जेड के डायरेक्शन में। इतना सोचोगे तो सवाल कब करोगे? <laughs> ठीक है, तो ज्यादा नहीं सोचना है, ये डायरेक्टली आपको पता होना चाहिए, ठीक है। Similarly X axis, Y axis और जेड एक्सिस से डिस्टेंस निकालना, तो मतलब ये तो हो गया कि कोऑर्डिनेट प्लेन से डिस्टेंस निकालो एक पॉइंट का। लेकिन कभी-कभी आपसे पूछा जाएगा कि मान लो पॉइंट है three comma four comma minus five, कोई भी एक पॉइंट आपको दे दिया और बोलेंगे कि डिस्टेंस ऑफ दिस पॉइंट निकालो from X axis, from the coordinate axis, basically X axis से पूछ सकता है, वाई एक्सिस से पूछ सकता है, स्पेशली ऑब्जेक्टिव में तो ये क्वेश्चन बन ही सकते हैं, मतलब डायरेक्ट नहीं आएगा बट इनडायरेक्ट आएगा, किसी एक बड़े सवाल का छोटा पार्ट हो सकता है। तो ये सब छोटे मोटे फॉर्मूलाज पता होने चाहिए। तो इस पॉइंट का डिस्टेंस एक्स एक्सिस से कैसे निकालेंगे, तो उसका फॉर्मूला होता है under root of Y square plus Z square, सीधा सीधा, है ना। तो अगेन कुछ भी प्लॉट करने की जरूरत नहीं है, कुछ भी ऐसा है ना हवा में डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है कि अच्छा ये वाला पॉइंट तो स्पेस में है, ज्यादा नहीं सोचना होता है। देखो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के सवाल तभी बनेंगे जब बेसिक फॉर्मूलाज याद होंगे। तो बेसिक फॉर्मूलाज अच्छे से यहाँ पे चमका लो। जैसे इसका आंसर क्या आएगा, इस केस में आंसर क्या आएगा, under root of Y coordinate जो भी है उसका स्क्वायर और जेड कोऑर्डिनेट जो भी है उसका स्क्वायर, तो ये आ जाएगा आपका distance from X axis. Similarly distance from Y axis निकालना है तो under root of X square plus Z square, और अगर डिस्टेंस फ्रॉम जेड एक्सिस निकालना है तो अंडर रूट ऑफ ये, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा under root of X coordinate जो भी है उसका स्क्वायर और जेड कोऑर्डिनेट जो भी है, तो यहाँ पे सिंपली आप फाइव का स्क्वायर लिख सकते हो, क्योंकि माइनस फाइव का स्क्वायर लिखो या फाइव एक ही बात है ना, तो ये आ जाएगा। और यहाँ पे कितना आ जाएगा, three square plus four square, तो ये चमक गया, यस और नो। तो अगर किसी भी पॉइंट का डिस्टेंस पूछा होगा कोऑर्डिनेट प्लेन से, आराम से बता देंगे इसमें क्या mod Z, mod X, mod Y, और किसी भी कोऑर्डिनेट एक्सिस से पूछा है तो भी हम बता देंगे, राइट। तो ये सारी बातें अगर आपको समझ में आ गई तो एक बार फटाफट इन सब के आंसर्स बता दो, है ना, चैट में धड़ाधड़ एकदम, ठीक है, फटाफट इन सब के आंसर्स आ जाने चाहिए। इस पॉइंट का डिस्टेंस निकालना है एक्स एक्सिस से, तो क्या फॉर्मूला होता है, under root of Y square plus Z square होता है।
सीधा सीधा आप उड़ा दिया करो ऐसे सवाल तो, ठीक है। और ये ऐसा नहीं कि डायरेक्ट सवाल आएगा कि अच्छा इस पॉइंट का डिस्टेंस बताओ, आपको पूरा सवाल सॉल्व करवाएँगे, आपको बोलेंगे कि P is the image of some point in some line, वो इमेज निकलवाएँगे और फिर पूछेंगे कि उस इमेज का डिस्टेंस बताओ एक्स एक्सिस से। तो ऐसा कुछ सवाल आगे चल के बन सकता है, ठीक है। तो ये बेसिक चीजें आपको पता होनी चाहिए। तो अंडर रूट ऑफ कितना आ जाएगा, four square plus five square आ जाएगा। सिमिलरली इसका आंसर, अब तो आपको फॉर्मूला भी लिखने की जरूरत नहीं है, सीधे सीधा वाई एक्सिस बोला है ना, तो एक्स और जेड का स्क्वायर कर दिया करो, एक्स का स्क्वायर और जेड का स्क्वायर। यहाँ पे क्या आ जाएगा, under root of Z axis बोला है तो एक्स का स्क्वायर और वाई का स्क्वायर, और माइनस भी लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि माइनस फोर का square is same as four का स्क्वायर, ठीक है। X Y plane, Y Z plane और Z X plane. X Y plane में जेड कोऑर्डिनेट होता है तो ये फाइव आ जाएगा, ठीक है। इसमें एक्स कोऑर्डिनेट होता है थ्री आ जाएगा, और इसमें वाई कोऑर्डिनेट होता है तो ये फोर आ जाएगा। मतलब मॉड ले लिया करो आप, ठीक है। जो भी पॉइंट है हम आराम से बता सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। यहाँ तक एकदम क्रिस्टल क्लियर है। और आगे बढ़ते हैं, अगर कभी सेंट्रॉइड पूछ लिया जाए तो मान लो कि ये वर्टेक्स दे दिए आपको, तीनों के तीनों वर्टेक्स दे देंगे, तो सेंट्रॉइड का भी वैसा ही फॉर्मूला है जैसा हम टू डी ज्योमेट्री में पढ़ते हैं। टू डी में पढ़ा था ना ये कि x one plus x two, बस एक नया मेंबर आ गया। जेड में भी वैसा ही होता है जैसा एक्स में और वाई में होता है, कोई नया थोड़ी है ये, ठीक है। मतलब जेड भी तो वही कैटेगरी का है जिस कैटेगरी के एक्स और वाई है, तो कोई नया नियम नहीं बनाएँगे, उसको भी बोलेंगे कि भाई तुम इसी नियम को फॉलो करो, <laughs> ठीक है। इंटरनेट का इशू हो गया था, ठीक है। तो नाउ इज इट फाइन, अभी सही है, आर वी बैक, है ना? तो फटाफट एक बार कंफर्म करो, ठीक है, फिर स्टार्ट करते हैं। मैंने एक्चुअली ये पढ़ाना स्टार्ट कर दिया था, इसको रिपीट कर दूँगा, ठीक है। तो डायरेक्शन कोसाइन से स्टार्ट करेंगे, यहाँ से आपका एक्चुअल चैप्टर भी स्टार्ट होता है, ठीक है। तो डेफिनेटली यहाँ से थोड़ा सा ध्यान से आपको समझना पड़ेगा, अभी तक बेसिक बेसिक बातें तो हो गई है, राइट। यहाँ से हम कंटिन्यू करेंगे, एक बार कंफर्म करो, लेकिन पहले तो आवाज आ रही है, all good, everything is fine, सही है सब कुछ, यस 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 यस। एक सेकेंड, ये कैमरा भी थोड़ा सा, हाँ अभी ठीक है ना, चलो तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। डायरेक्शन कोसाइन वाला जो टॉपिक है यहाँ से बेसिकली हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। इससे पहले हमने सेंट्रॉइड पढ़ लिया था, ठीक है। तो यहाँ तक आपकी बेसिक बेसिक बातें एक बार फिर से देख लेते हैं, ठीक है। एक तो डिस्टेंस फॉर्मूला हो गया, एक हो गया सेक्शन फॉर्मूला, ठीक है। तो ये आ, एकदम बेसिक है, सबको पता ही है, ठीक है। फिर अगर आपको किसी भी पॉइंट का डिस्टेंस निकालना है कोऑर्डिनेट प्लेन से, X Y plane, Y Z plane, तो वो कैसे निकालते हैं वो एक तो हमने पढ़ लिया, ठीक है। और उसके अलावा अगर कोई पॉइंट है जिसका डिस्टेंस निकालना है कोऑर्डिनेट एक्सेस से, X axis, Y axis, Z axis, तो उसके फॉर्मूला क्या होता है ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और एक centroid, centroid is nothing but average, आप जो ट्राइंगल के वर्टेक्स है उसका एवरेज कर दो तो सेंट्रॉइड आपको मिल जाएगा, ठीक है।
चलो अब स्टार्ट करते हैं मेन और important topic which is direction cosine. यहां से आपको सवाल आने के चांसेस भी है, ठीक है। तो ध्यान से सुनना मेरी बात, है ना, क्योंकि ये वो वाला टॉपिक है जहां पे मैक्सिमम लोगों को दिक्कत आती है। सर ये वाला टॉपिक समझ में ही नहीं आता है, कितनी भी बार पढ़ लो लेकिन नहीं चमकता है, है ना। तो ध्यान से सुनना, एक ही बार में आपको समझ में आ जाएगा। डायरेक्शन कोसाइन क्या होता है, एकदम बेसिक से ही पढ़ाता हूं मैं, ठीक है। तो मान लो एक वेक्टर है, ठीक है, ये कोई भी एक वेक्टर है जो कि स्पेस में है, तो ये कहीं पे भी हो सकता है ना, it can be like this और it can be like this, तो ये कैसा भी हो सकता है, एक वेक्टर है जो कि स्पेस में है। अब अगर ये वेक्टर है तो ये कुछ ना कुछ एंगल बना रहा होगा एक्स एक्सिस के साथ। ये कोई भी एक वेक्टर है, ये कुछ ना कुछ एंगल बनाएगा एक्स एक्सिस के साथ, कुछ एंगल बनाएगा वाई एक्सिस के साथ, और कुछ एंगल बनाएगा जेड एक्सिस के साथ। तो मान लेते हैं कि ये जो वेक्टर है, वेक्टर v है मान लो, ठीक है। तो vector v, vector v is making some alpha angle with the positive direction of x axis. Similarly अगर ये एक वेक्टर है तो ये कुछ ना कुछ एंगल बना रहा होगा वाई एक्सिस के साथ भी, और अगर ये एक वेक्टर है तो ये कुछ ना कुछ लेट अस से कि गामा एंगल बना रहा है जेड एक्सिस के साथ। So there is one vector जो कि स्पेस में है, ये ध्यान रखना, ये जो वेक्टर है ये स्पेस में है। तो अगर कोई भी एक वेक्टर है जो स्पेस में है तो वो कुछ एंगल बनाएगा एक्स एक्सिस के साथ, यही वाला वेक्टर कुछ एंगल बनाएगा वाई एक्सिस के साथ, और यही वाला वेक्टर कुछ एंगल बनाएगा जेड एक्सिस के साथ। समझ गया ना? तो वो एंगल्स है alpha beta gamma. Alpha beta gamma are nothing but angle made by that vector with positive direction of x axis, positive direction of y axis and positive direction of z axis respectively. तो इसका कॉस ले लो, ये जो अल्फा बीटा और गामा है इनका क्या ले लो, कॉस ले लो, इसी को बोलते हैं डायरेक्शन कोसाइन। बस यही है बेसिक डेफिनेशन, ठीक है। इनका क्या ले लिया, इनका कॉस ले लिया, तो इसी को बोलते हैं direction cosine. This is nothing but this is direction cosine. तो बेसिक डेफिनेशन क्लियर है। अगर दुनिया का कोई भी एक वेक्टर है जो कुछ अल्फा एंगल बना रहा है पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ, बीटा एंगल बना रहा है, मतलब अल्फा बीटा गामा आप मेजर कर लो, एक्स एक्सिस के साथ क्या एंगल है, वाई एक्सिस के उस वेक्टर का, ठीक है, एक्स वाई जेड के साथ एंगल, और उसका कॉस ले लो, उसी को बोलता है direction cosine. Cos alpha, cos beta, cos gamma, और इनको जनरली रिप्रेजेंट किया जाता है एल, एम और एन के साथ। कॉस अल्फा को हम एल बोल देते हैं, इसको एम बोल देते हैं, इसको एन बोल देते हैं, ठीक है। इनको जनरली रिप्रेजेंट किया जाता है एल, एम और एन के साथ। तो यही है basic definition of direction cosine. अब डायरेक्शन कोसाइन में एक प्रॉपर्टी होती है, तो ये प्रॉपर्टी आपको पता होनी चाहिए कि इंपॉर्टेंट रिजल्ट है बेसिकली, है ना। तो ये डायरेक्टली आपको पता होना चाहिए। Cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma निकालोगे तो इसका वैल्यू हमेशा वन आता है, ठीक है। अल्फा बीटा गामा क्या है, किसी भी एक वेक्टर का, वेक्टर या आप लाइन भी बोल सकते हो, आगे चल के ये जो वेक्टर है it might become a line, है ना, एक लाइन है या एक वेक्टर है जो अल्फा एंगल बना रहा है, बीटा एंगल बना रहा है, गामा एंगल बना रहा है विद एक्स वाई जेड। तो cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma का वैल्यू हमेशा वन ही होता है। ये डायरेक्ट रिजल्ट है, इसको याद कर सकते हो आप। और अगर कॉस स्क्वायर अल्फा को अगर आप लिख दोगे one minus sine square alpha, तो ये वाला फॉर्मूला बन जाएगा ना, बेसिकली पहले वाले से ही दूसरा वाला आ जाएगा। कॉस स्क्वायर को लिख दो वन माइनस साइन स्क्वायर, यहां पे भी कॉस स्क्वायर को लिख देना one minus sine square beta, और यहां पे आ जाएगा one minus sine square gamma equal to कितना है, इक्वल टू वन है। तो ये वन से वन कैंसिल हो जाएगा और इन सबको उधर भेज देना, तो ये दूसरा वाला रिजल्ट भी आ गया, sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma कितना आ जाएगा, वन प्लस वन टू आ जाएगा ना। तो हमेशा ये डायरेक्ट रिजल्ट है, ये आपको याद होना चाहिए। कॉस अल्फा को हम जनरली रिप्रेजेंट करते हैं एल के साथ, तो ये एल स्क्वायर हो गया। कॉस बीटा को हम जनरली रिप्रेजेंट करते हैं एम के साथ, और इसको हम जनरली रिप्रेजेंट करते हैं एन के साथ, तो ये L square plus M square plus N square जो होता है ना वो हमेशा वन होता है। और इसी से अगर आप एक वेक्टर बनाओगे ना, जैसे मान लो इसी से एक वेक्टर बना दिया L I cap plus M J cap plus N K cap, इन्हीं के आगे ये जो एल एम और एन है इनके आगे आई जे के लगा दिया, तो एक वेक्टर बन गया। वो जो वेक्टर होगा ना वो यूनिट वेक्टर होगा। ये क्या होगा, ये यूनिट वेक्टर होगा। ये यूनिट वेक्टर क्यों होगा, क्योंकि अगर आप इसका मैग्नीट्यूड निकालो, आप मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं, ऐसे ही तो निकालते हैं ना, L square plus M square plus N square, जो भी उसका एक्स वाई और जेड कंपोनेंट है उनको स्क्वायर करके ऐड कर दो। अब अपने को पता है कि यार इसका वैल्यू तो वन है, तो अल्टीमेटली ये यूनिट वेक्टर बन जाएगा। ठीक है, तो डायरेक्शन कोसाइन पूरा का पूरा क्लियर है क्या? Alpha beta gamma are the angles with positive X Y Z respectively, cos alpha cos beta cos gamma, इसी को बोलते हैं डायरेक्शन कोसाइन, और इनको रिप्रेजेंट करते हैं एल एम और एन के साथ, और L square plus M square plus N square का वैल्यू हमेशा वन होता है। बस इतना ही आपको जानना है, इससे आपके सारे सवाल बन जाएंगे। ठीक है, अच्छा ये तो हो गया डायरेक्शन कोसाइन। अब डायरेक्शन रेशियो क्या होता है, डायरेक्शन वेक्टर क्या होता है, तो ये भी आप एक एक करके समझो। ठीक है, direction ratios are nothing but they are proportional to direction cosines. तो अगर आपके पास डायरेक्शन कोसाइंस आ गए, आप उसको लैम्डा से मल्टीप्लाई कर दो तो डायरेक्शन रेशियो आ जाएगा। Direction ratio is nothing but it is proportional to direction cosine. अगर आपके पास एल, एम और एन का वैल्यू आ गया ना, तो तीनों को एक स्केलर लैम्डा से मल्टीप्लाई कर देना, तो ये आ जाएगा लैम्डा एल, लैम्डा एम और लैम्डा एन। इसी को हम बोलते हैं डायरेक्शन रेशियोज, और डायरेक्शन रेशियोज को जनरली रिप्रेजेंट किया जाता है ए, बी और सी के साथ। तो यहां से ए का वैल्यू आ गया, बी का वैल्यू आ गया और सी का वैल्यू आ गया।
डायरेक्शन कोसाइन को एक स्केलर से मल्टीप्लाई कर दो, स्केलर से मल्टीप्लाई कर दिया तो डायरेक्शन रेशियो आ गया। आप इसी चीज को ऐसे भी लिखते हैं ना, बहुत सारी बुक्स में आपको ऐसा लिखे A by L equal to B by M equal to C by N equal to lambda, ये एक ही बात है ना। मतलब अल्टीमेटली आपका जो ए का वैल्यू है वो आएगा लैम्डा इंटू एल। ए का वैल्यू कितना है लैम्डा इंटू एल, बी का वैल्यू कितना है लैम्डा इंटू एम। तो आप बेसिकली डायरेक्शन कोसाइन निकाल लो, डायरेक्शन कोसाइन आ गया तो किसी भी एक स्केलर से आप मल्टीप्लाई कर सकते हो। ये स्केलर का वैल्यू कुछ भी हो सकता है, it can be two, it can be minus two. इसीलिए हम बोलते हैं कि direction ratios are infinite in number. Direction ratios कितने होते हैं? इनफाइनाइट होते हैं। Direction ratios are infinite in number, ये हमेशा इनफाइनाइट होते हैं क्योंकि लैम्डा का वैल्यू तो आप कुछ भी ले सकते हो ना। जैसे मान लो कोई एक वेक्टर है, अगर मैं आपको ऐसा बोलूं कि एक वेक्टर है, इसके डायरेक्शन कोसाइन आपको गिवन है one by root three comma one by root three comma one by root three, ये आपको क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है। ये क्या है? ये डायरेक्शन कोसाइन है। ये डायरेक्शन कोसाइन क्यों है? क्योंकि अगर आप L square plus M square plus N square निकालोगे वन आ जाएगा, तो ये डायरेक्शन कोसाइन आपको गिवन है। अगर मैं आपसे पूछूं कि इसी वेक्टर का डायरेक्शन रेशियो बताओ, इसका डायरेक्शन रेशियो, तो अगर आपको डायरेक्शन रेशियो चाहिए लैम्डा से मल्टीप्लाई कर लो। अब आप बोलोगे सर लैम्डा का वैल्यू क्या ले, कुछ भी लो ना, जो आपका मन कर रहा है वो लो आप। तो आप रूट थ्री ले सकते हो। जैसे मान लो मैंने लैम्डा का वैल्यू रूट थ्री ले लिया तो वन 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 आ जाएगा, ये डायरेक्शन रेशियो है। अगर मैंने लैम्डा का वैल्यू टू रूट थ्री ले लिया मान लो, है ना, तो ये रूट थ्री तो कैंसिल हो जाएगा, तो टू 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 आ जाएगा। अगर मैं लैम्डा का वैल्यू माइनस रूट थ्री ले लूं तो minus one minus one minus one आ जाए। ये सब डायरेक्शन रेशियो, ये सब क्या है, ये सब डायरेक्शन रेशियोज है, समझ गया ना, ये सब डायरेक्शन रेशियोज है। इसीलिए direction ratios are nothing but it is proportional to direction cosine. Direction cosine is unit vector, this is just a vector. इसका मैग्नीट्यूड क्योंकि कुछ भी हो सकता है, देखो यहाँ पे अगर आप मैग्नीट्यूड निकालोगे तो कितना है, रूट थ्री है। इसका मैग्नीट्यूड निकालोगे तो कितना आएगा, टू रूट थ्री आएगा। इसका मैग्नीट्यूड कितना आएगा, रूट थ्री आएगा। तो अलग-अलग मैग्नीट्यूड भी हो सकता है, लेकिन डायरेक्शन कोसाइन का मैग्नीट्यूड हमेशा वन होता है। समझ गया ना, तो ये है। और अगर आपके पास डायरेक्शन रेशियोज है, मान लो कि मेरे पास डायरेक्शन रेशियोज है, इसी के आगे अगर मैंने आई जे और के लगा दिया ना, जैसे मान लो कि एबीसी गिवन है आपको, ये डायरेक्शन रेशियोज है। डायरेक्शन रेशियोज को हमेशा ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं कॉमा कॉमा करके। Direction ratios are three numbers, basically उनके आगे आई जे के नहीं लगाते कभी भी। तो अगर आपको पूछा जाएगा ना कभी कभी, तो ये भी पूछ सकते हैं कि find out the sum of the direction ratios, क्योंकि ये तीन नंबर है, ये नंबर है, ये कुछ नहीं, ए बी सी क्या है, तीन नंबर है। जैसे टू टू और टू, ये तीन नंबर है, समझ गया ना। डायरेक्शन रेशियोज को कॉमा कॉमा करके रिप्रेजेंट करते हैं। और अगर आपको डायरेक्शन रेशियोज गिवन है, उन्हीं के आगे अगर आपने आई जे और के लगा दिया इन्हीं के आगे क्या, तो एक वेक्टर बन गया, ये एक वेक्टर बन गया। इसी वेक्टर को बोलते हैं डायरेक्शन वेक्टर। इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं डीवी, है ना, डायरेक्शन वेक्टर। तो तीनों चीजें समझ में आ गई। अगर आपके पास L comma M comma N है, so this is nothing but direction cosine. इसी को किसी लैम्डा से मल्टीप्लाई कर दो तो एबीसी आ जाएगा, उसको बोलते हैं डायरेक्शन रेशियोज। और ये भी तीन नंबर है, ये भी तीन नंबर है, और इन्हीं के आगे अगर आपने आई जे और के लगा दिया ना, A I cap plus B J cap plus C K cap, तो इसको बोलते हैं डायरेक्शन वेक्टर। और इसके आगे अगर आपने आई जे के लगा दिया, L I cap plus M J cap plus N K cap, तो ये भी एक डायरेक्शन वेक्टर है, लेकिन ये यूनिट वेक्टर है, इसीलिए इसको बोलते हैं unit direction vector. This is nothing but unit direction vector. चमक गया तो पूरी कहानी क्लियर है। अब देखो, अब यहाँ पे आते हैं कुछ, पहले तो कुछ बेसिक सवाल कर लो सो that आपको इसका जो अंडरस्टैंडिंग है वो एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाए। उसके बाद फिर JEE Main वाले सवालों पे भी आते हैं, ठीक है। जैसे मान लो एक लाइन है, उसके डायरेक्शन रेशियोज आपको गिवन है, लाइन के डायरेक्शन रेशियोज गिवन है, तो आपको बताना है एक वेक्टर जो कि लाइन के डायरेक्शन में होगा। फाइंड आउट वन वेक्टर। एक लाइन है बेसिकली, आप डायग्राम ऐसे समझो, एक लाइन है, ये एक लाइन है, इसके डायरेक्शन रेशियोज आपको गिवन है। कितना कितना गिवन है, टू है, माइनस टू है, एंड जो तीसरा वाला है वो वन है। तो ये आपको गिवन है। आपको एक वेक्टर निकालना है जो कि इस लाइन के डायरेक्शन में। तो देखो अगर डायरेक्शन रेशियोज गिवन है और आपको डायरेक्शन वेक्टर चाहिए, a vector in the direction of line is nothing but direction vector. Direction vector ही तो चाहिए आपको, एक वेक्टर जो लाइन के डायरेक्शन में होगा, इसी को बोलते हैं डायरेक्शन वेक्टर। तो डायरेक्शन वेक्टर तो सिंपली ऐसे ही आ जाएगा ना, जो भी आपके डायरेक्शन रेशियो है उसके आगे आई जे और के लगा दो, ठीक है। तो ये आ गया, देखो दिस इज डायरेक्शन वेक्टर। ये क्या है, ये डायरेक्शन वेक्टर आ गया। अगर मुझे चाहिए unit vector in the direction of line, तो इसी को मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दो, ठीक है। अगर आपको यूनिट वेक्टर चाहिए तो इसी को क्या करेंगे, मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देंगे। और आगे आप प्लस माइनस भी लगा सकते हो, ठीक है, क्योंकि लाइन के तो दोनों डायरेक्शन होता है ना। ये भी एक वेक्टर है जो कि लाइन के डायरेक्शन में है, अगर मैं इसको उल्टा कर दूं तो ऐसा कर दूं तो ये भी एक वेक्टर है, ये भी लाइन के डायरेक्शन में, लाइन का डायरेक्शन ये भी होता है, लाइन का डायरेक्शन ये भी होता है। वेक्टर का सिंगल डायरेक्शन होता है लेकिन लाइन के दोनों डायरेक्शन होता है। तो अगर आप आगे प्लस माइनस लगा दोगे तो भी चलेगा। इसीलिए अगर आपको डायरेक्शन कोसाइन पूछे जाए ना लाइन के, हमेशा दो होते हैं, direction cosines are always two, एक प्लस एक माइनस। डायरेक्शन कोसाइन कितने होते हैं, दो होते हैं। डायरेक्शन रेशियो कितने होते हैं, इनफाइनाइट। डायरेक्शन वेक्टर कितने होते हैं, वो भी इनफाइनाइट। लेकिन यूनिट वेक्टर्स कितने होते हैं, यूनिट वेक्टर दो ही आएँगे ना, एक ऐसा और एक ऐसा। यूनिट वेक्टर मतलब उसका लेंथ वन है, तो वन लेंथ का एक वेक्टर है जो कि लाइन के डायरेक्शन में है, ये भी वन लेंथ का एक वेक्टर है जो लाइन के डायरेक्शन है, समझ गए ना। तो डायरेक्शन कोसाइन दो होते हैं लाइन के, लाइन के डायरेक्शन कोसाइन दो होते हैं और लाइन के डायरेक्शन रेशियो इनफाइनाइट होते हैं।
और लाइन के डायरेक्शन वेक्टर वो भी इनफाइनाइट होंगे। जब डायरेक्शन रेशियो इनफाइनाइट है तो उसके आगे आई जे के ही तो लगाना है। चमक गया ना? तो सारी की सारी चीजें क्लियर है कि नहीं? यस, बेसिक बातें हैं बट ये सब पता होनी चाहिए, मतलब डिटेल में पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं मैं आपको, ठीक है। और डायरेक्शन कोसाइन क्या हो जाएगा? डायरेक्शन कोसाइन यही है, direction cosines are nothing but three numbers. तो एल का वैल्यू क्या हो गया? टू बाई थ्री, यहां से माइनस टू बाई थ्री और वन बाई थ्री। तो आप ये आंसर भी दे सकते हो और माइनस ले लो आगे तो माइनस टू बाई थ्री आ जाएगा, minus two by three plus two by three और माइनस वन बाई थ्री। तो डायरेक्शन कोसाइन अभी अभी तो मैंने आपको बोला एक लाइन के दो होते हैं, always they are two in number. Direction cosine दो आएंगे ना, एक वेक्टर ये वाला और एक वेक्टर ये वाला, इधर भी लाइन का डायरेक्शन इधर भी लाइन का डायरेक्शन है, ठीक है। So you just need to find out one unit vector which is in the direction of line. This is also one unit vector which is in the direction of line. चमका, यस। तो आपको डायरेक्शन रेशियो गिवन है, आई जे के लगा दो, डायरेक्शन वेक्टर आ गया, डायरेक्शन वेक्टर आ गया, उसका यूनिट वेक्टर चाहिए तो मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दो, और जो यूनिट वेक्टर होता है उन्हीं के जो कंपोनेंट्स होते हैं उन्हीं को डायरेक्शन कोसाइन बोलते हैं। मतलब ये आपका कॉस अल्फा है, ये कॉस बीटा है और ये कॉस गामा है। और अगर आप cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma निकाल के देखोगे वन ही आएगा, क्योंकि ये यूनिट वेक्टर है। चमक गया ना? और आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल करो सो दैट थोड़ा सा और क्लैरिटी आ जाए जीवन में, उसके बाद हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे भी आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको डायरेक्शन रेशियो पूछा है of line joining this two point. अच्छा, दो पॉइंट गिवन है और एक लाइन है जो इन दोनों पॉइंट को ज्वाइन करती है, एक लाइन है जो इन दोनों को ज्वाइन करती है। तो इस लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस निकालने हैं। एक तो पहले डायरेक्शन रेशियो निकालो, फिर डायरेक्शन कोसाइन निकालो और डायरेक्शन वेक्टर भी निकालो, सब निकालो आप, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट गिवन है four comma three comma minus five, और बी क्या है? बी है minus two comma one comma minus eight. देखो अब सिंपल सी बात है, अगर आपको दो पॉइंट गिवन है जो कि लाइन के ऊपर लाई कर रहे हैं, आपको अगर डायरेक्शन वेक्टर चाहिए होता है ना, डायरेक्शन वेक्टर का डेफिनेशन क्या है? Direction vector is just any one vector which is in the direction of line. So you can take A B vector. भाई ए बी वेक्टर जो है वो भी तो लाइन के डायरेक्शन में है, तो ए और बी को ज्वाइन कर लो। एक ए बी वेक्टर आपको दिख रहा है, अगर मैं दोनों पॉइंट को ज्वाइन करने वाला एक वेक्टर देखूं A B vector, that is in the direction of line, तो आप ए बी वेक्टर भी ले सकते हो या आप बी ए वेक्टर भी ले सकते हो। B A vector is also in the direction of line, कोई भी एक ले लो तो आपको वहां से डायरेक्शन वेक्टर मिल जाएगा। Direction vector is nothing but A B vector. तो ए बी वेक्टर कैसे निकालेंगे? बी माइनस ए करके। तो बी माइनस ए कर दो, कितना आएगा? माइनस सिक्स आएगा, ठीक है, माइनस टू आएगा और माइनस थ्री आ जाएगा। ये आपका डायरेक्शन वेक्टर आ गया। और अगर डायरेक्शन वेक्टर आ गया उसी के आगे आई जे के लगा दो, मतलब ये डायरेक्शन वेक्टर जो है वो एक्चुअली ऐसा है, right, this is direction vector. ये क्या है? ये आपका डायरेक्शन वेक्टर है, दिस इज डायरेक्शन वेक्टर।
डायरेक्शन रेशियो अगर आपसे कोई पूछेगा तो, तो डायरेक्शन रेशियो ये है माइनस सिक्स, माइनस टू और माइनस थ्री, ठीक है। ये तीन नंबर, मतलब बेसिकली आप ऐसे ब्रैकेट भी मत डाला करो, ऐसे लिखा करो minus six, minus two and minus three, समझ गया ना, ये डायरेक्शन रेशियो हो गया। और अगर डायरेक्शन कोसाइन चाहिए तो, तो इसको मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दो, तो जो भी मैग्नीट्यूड आएगा कितना आएगा, अंडर रूट ऑफ थर्टी सिक्स, है ना, सिक्स का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, तो ये फोर्टी नाइन आ जाएगा, मतलब इसका जो मैग्नीट्यूड है वो सेवन आ जाएगा बेसिकली। तो आप सेवन से डिवाइड कर दो, सेवन से डिवाइड करेंगे minus six by seven, minus two by seven and minus three by seven, तो ये आपके डायरेक्शन कोसाइन है। और अगर आपको दूसरा वाला डायरेक्शन कोसाइन चाहिए तो बस एक बार प्लस ले लिया ना, एक बार माइनस भी ले लो, है ना, इसी को माइनस से मल्टीप्लाई कर दो तो six by seven, two by seven and three by seven, तो ये भी डायरेक्शन कोसाइन है, समझ गया ना। डायरेक्शन कोसाइन आप निकाल सकते हो, डायरेक्शन रेशियो भी आप निकाल सकते हो और डायरेक्शन वेक्टर भी आप, direction vector is just any one vector in the direction of that line. Yes और नो? फाइन, यस, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं अगर दो लाइन गिवन है जिनके बीच में मुझे एंगल निकालना है, तो बस आप लाइन के डायरेक्शन वेक्टर्स निकाल दिया करो, है ना। Just find out one vector which is in the direction of this line. ये मान लो एल वन है तो एल वन के डायरेक्शन में एक वेक्टर फाइंड आउट कर लिया, एल टू के डायरेक्शन में एक वेक्टर फाइंड आउट कर लिया, और उन दोनों वेक्टर के बीच में एंगल निकाल दिया करो। So angle between two lines is nothing but angle between their direction vectors. दोनों लाइन के डायरेक्शन में एक एक वेक्टर निकाल के उनके बीच का एंगल मैंने निकाल दिया। ये दो येलो वाले जो वेक्टर है ना, उन वेक्टर के बीच में एंगल, और वेक्टर के बीच में एंगल कैसे निकालेंगे, वही वाला अपना डॉट प्रोडक्ट वाला formula, cos theta equal to A dot B upon magnitude of A magnitude of B, इससे आप निकाल दिया करो। अब यहां पे ए और बी क्या है, A is nothing but direction vector of L one and B is nothing but direction vector of L two. तो आप डायरेक्शन वेक्टर्स के बीच में एंगल निकाल दिया करो, ठीक है। अब देखो सवाल कैसे आएंगे, है ना, ये सब तो हो गया कि भाई चलो थ्योरी पढ़ लिया आपने, बट आप बोलोगे सर सवाल नहीं बनते हैं, तो ऐसा क्वेश्चन आने के बहुत ज्यादा चांसेस है। या तो ऐसा क्वेश्चन आएगा, जितनी भी कैटेगरी पॉसिबल होती है ना यहाँ पे मैं सारी करा दूंगा आपको, तो इसके बाहर सवाल नहीं आएगा, दैट इज फॉर श्योर, ठीक है। तो एक वन ऑफ द कैटेगरी ये है और ये बहुत पावरफुल कैटेगरी है, इसके क्वेश्चन काफी अच्छे बनते हैं, है ना। डायरेक्शन कोसाइन, डायरेक्शन रेशियो वाले सवाल ही है। तो आपको क्या करेंगे, आपको दो इक्वेशन पकड़ा देंगे। देखो आप, आप क्वेश्चन बनाने वाला जो है ना उसके पॉइंट ऑफ व्यू से समझो थोड़ा, ऐसे क्वेश्चन आएंगे और ये भी प्रीवियस क्वेश्चन ही है, ठीक है। तो डेफिनेटली ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं, आएंगे और आ भी रहे हैं, ठीक है। तो इसको ध्यान से समझना। दो इक्वेशन आपको पकड़ा देंगे और फिर पूछेंगे find out angle between lines. अब आप बोलोगे सर लाइन तो गिवन ही नहीं है, मैं एंगल कैसे निकालता, मेरे से तो बना ही नहीं है सवाल, चार नंबर तो गए।
तो <laughs> है ना, थोड़ा सा आप यहाँ पे समझो, दो इक्वेशन आपको क्वेश्चन में पकड़ा देंगे और तीसरी इक्वेशन होती है पॉकेट वाली। पॉकेट वाली इक्वेशन मतलब ये वाली, क्योंकि हमें पता है कि L square plus M square plus N square का वैल्यू तो हमेशा वन ही होता है। तो एक इक्वेशन ये, एक इक्वेशन ये, और तीसरी इक्वेशन आपको देंगे नहीं, आपको खुद बनानी है, वो आपको खुद पता होनी चाहिए। बेसिकली ये पॉकेट वाली इक्वेशन है, इसको तो हम मतलब पहले से ही जानते हैं, ठीक है। तो ये तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल, अब इसको आपको सॉल्व करना पड़ेगा। लेकिन जब सॉल्व करोगे ना तो मल्टीपल आंसर्स आएंगे, मतलब दो सेट ऑफ वैल्यूज आएगी, एल एम एन और एल एम एन, दो सेट ऑफ वैल्यूज आएगी और उन दोनों के बीच में एंगल पूछ रहा है आपको। तो that is the question. Question समझ में आया? तो आप इसको सॉल्व करो। चलो तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल है ना, एल एम, एक इक्वेशन ये है, एक ये है, एक ये है। तो सॉल्व कैसे करेंगे? तो देखो सबसे पहले तो इन दोनों को यूज कर लो। इन दोनों को यूज करेंगे तो यहाँ पे जो M square plus N square है, है ना, M square plus N square को क्या लिख सकते हैं हम, L square equal to M square plus N square को लिख देना वन माइनस एल स्क्वायर। तो यहां से आ जाएगा two L square equal to one, तो L square equal to one by two आ गया, तो एल का वैल्यू आ जाएगा plus minus one by root two, ये आ जाएगा। यस और नो? यहां तक तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अब, अब आप क्या करो कि इन दोनों को सॉल्व कर, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को सॉल्व करने की कोशिश करो। तो यहां से मैं एल का वैल्यू उठा के इसमें सब्सटीट्यूट कर दूंगा, ठीक है। तो एल का वैल्यू कितना है, माइनस एम माइनस एन, और ये वैल्यू उठा के यहां पे सब्सटीट्यूट कर दो, तो ये आ जाएगा माइनस एम माइनस एन का whole square, this is equal to M square plus N square. अब सिंस होल स्क्वायर है तो ये तो प्लस प्लस हो जाएगा, तो ये आ जाएगा M square plus N square plus two M N. ये सॉल्व करना पड़ेगा, और जब आप सॉल्व करोगे ना तो दो सेट ऑफ वैल्यूज आएगी, बस ये ध्यान रखना। तो यहां से m into N equal to zero आ गया। अब since m into N zero आ गया तो किसी एक का वैल्यू जीरो होना चाहिए ना भाई, ये तो तभी होगा when either m is equal to zero और n is equal to zero. तो आपको दो अलग अलग केसेस बनाने पड़ेंगे। क्या बनाना पड़ेगा? ये इतने आसान क्वेश्चन नहीं होते हैं, ठीक है। तो आपको केसेस बनाने पड़ेंगे। एक बार m जीरो होगा, या तो m जीरो होगा या n जीरो होगा। हमका दो अलग अलग केसेस बनाने पड़ेंगे, आइदर दिस इज जीरो और दिस इज जीरो, दोनों में से कोई एक जीरो होना चाहिए, तभी तो ये जीरो होगा। m इंटू एन जीरो तभी होगा जब या तो ये जीरो हो जाए या ये जीरो हो जाए। तो एक केस बना लेते हैं कि भाई m का वैल्यू जीरो हो गया। अगर m का वैल्यू जीरो हो गया, देखो m का वैल्यू जीरो हो गया तो L equal to N equal to हो जाएगा माइनस एल, यस और नो। और अगर इसका वैल्यू जीरो हो गया, मान लो n का वैल्यू जीरो हो गया, तो m का वैल्यू आ जाएगा माइनस एल, ये चमक गया, ये आ जाएगा। और L की वैल्यू तो मेरे पास आ ही चुकी है, इन दोनों में से कोई भी एक आप यूज कर सकते हो, आंसर अल्टीमेटली सेम ही आएगा। So just take any one, कोई भी एक यूज कर लिया करो। जैसे मान लो मैंने plus one by root two use कर लिया, तो L का वैल्यू मैं ले लेता हूं plus one by root two. अब जो भी वैल्यू आप यूज करो दोनों में सेम यूज किया करो।
इधर भी और इधर भी, भाई दोनों में सेम वैल्यू यूज करना, अदरवाइज आंसर गलत आ जाएगा, ठीक है। तो दोनों में सेम वैल्यू यूज कर ली। तो यहाँ पे एल, एल का वैल्यू कितना है, one by root two L comma M, M का वैल्यू जीरो है और एन का वैल्यू आ जाएगा minus one by root two, ठीक है, क्योंकि N is equal to minus L, तो एल आ गया, एम आ गया, एन आ गया इस पर्टिकुलर केस में, ठीक है। इस पर्टिकुलर केस में मैंने एल एम एन निकाल दिया। यहां पे भी बता दो, यहां पे एल का वैल्यू तो ये है, एम का वैल्यू आ जाएगा minus one by root two और एन का वैल्यू जीरो है, तो ये भी आ गया, ये भी आ गया। अब इन दोनों के बीच में एंगल मुझे निकालना है। एंगल निकालने से पहले अगर आप चाहो तो इनको सिंप्लीफाई कर सकते हो आप, है ना, सिंप्लीफाई कर लो। सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, क्योंकि ये अल्टीमेटली डायरेक्शन कोसाइन है। आप डायरेक्शन कोसाइन के बीच में एंगल निक-, एंगल तो सेम ही आएगा ना भाई। आप यूनिट वेक्टर के बीच में एंगल निकालो या इन दोनों वेक्टर को अगर मैं थोड़ा थोड़ा बड़ा कर दूं ऐसे, है ना, इनको स्केलर से मल्टीप्लाई करके इनकी लेंथ इंक्रीज कर दूं, तो एंगल तो सेम ही रहेगा ना। तो इसीलिए आप क्या कर सकते हो, आप इनको स्केलर से मल्टीप्लाई कर सकते हो। ये तो डायरेक्शन कोसाइन है, तो आप मान लो जैसे मैंने इस पूरी इक्वेशन को रूट टू से मल्टीप्लाई कर दिया, तो रूट टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ जाएगा, और इसको भी रूट टू से मल्टीप्लाई कर दो, इसको रूट टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो वन माइनस वन और जीरो आ जाएगा। अब इन दोनों के बीच में एंगल निकाल लो कॉस थीटा वाले फॉर्मूला से, है ना। इन दोनों के बीच में मुझे एंगल निकालना है, तो cos theta equal to A dot B, A dot B का वैल्यू वन आ जाएगा, फिर इसका मैग्नीट्यूड रूट टू और इसका मैग्नीट्यूड रूट टू, तो अल्टीमेटली यहां से कॉस थीटा का वैल्यू कितना आ रहा है, वन बाई टू आ रहा है, तो थीटा कितना आ गया, सिक्सटी डिग्री आ जाएगा फाइनल आंसर, ठीक है। तो फाइनली क्या आंसर है, sixty degree pi by three is the answer. ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो कर लोगे, दो इक्वेशन पकड़ा देंगे, जरूरी नहीं है कि यही वाली इक्वेशन है। तो आप कॉन्सेप्ट पे जाओ, एल और एम और एन तीन वेरिएबल है, तीन वेरिएबल दो इक्वेशन देंगे, तीसरी ये वाली है। जब आप सॉल्व करने जाओगे ना तो दो सेट ऑफ वैल्यूज आएगी, एक ये और एक ये, L M N L M N, उन दोनों के बीच में एंगल निकाल दो। क्लियर, चमक गया। <laughs> ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो ऐसा क्वेश्चन आप डेफिनेटली एक्सपेक्ट करना, अगर डायरेक्शन कोसाइन या रेशियो में सवाल आया तो ऐसा ही आएगा। और आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं मेन बात पे, which is equation of straight line. देखो स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन कैसे लिखते हैं, थ्री डी में, वेक्टर फॉर्म में, कार्टेशियन फॉर्म में, वेक्टर फॉर्म में कैसे लिखते हैं, वो सब कुछ एक एक करके बताता हूँ। सबसे पहले तो आपको अगर इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन लिखनी है तो आपको दो चीजें पता होनी चाहिए। मान लो जैसे ये कोई भी एक लाइन है, किसी भी लाइन की इक्वेशन लिखनी है, दुनिया की कोई भी लाइन हो, कहीं पे भी हो स्पेस में, ठीक है, ऐसे जा रही है, ऐसे जा रही है, आपको इनफैक्ट विजुलाइज भी करने की जरूरत नहीं है। कोई भी लाइन है दुनिया की, कैसी भी है, कुछ भी उसका ओरिएंटेशन है, कहीं पे भी जा रही है, कहीं से भी आ रही है, उससे मतलब नहीं है। ज्यादा आप थ्री डी में मत सोचा करो, नहीं तो फिर आंसर्स नहीं आएंगे। भाई मैथमेटिक्स में आंसर्स भी तो निकालने होते हैं, इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, समझने में अच्छा लगता है, आंसर तो आते नहीं है। <laughs> ठीक है, यस और नो। तो डेफिनेटली एक लाइन अगर आपको गिवन है तो उसके ऊपर एक पॉइंट आपको गिवन होना चाहिए।
और उस लाइन के डायरेक्शन में कोई भी एक वेक्टर अगर आपको गिवन है, then you can write down the equation of that particular straight line. एक पॉइंट गिवन होना चाहिए उस लाइन के ऊपर और उस लाइन के डायरेक्शन में एक वेक्टर गिवन होना चाहिए, मतलब डायरेक्शन वेक्टर पता होना चाहिए अपने को, ठीक है। तो लाइन के ऊपर एक पॉइंट, जैसे मान लो कि ये पॉइंट आपको गिवन है, गिवन है मतलब उसका पोजीशन वेक्टर गिवन है या फिर उसका कोऑर्डिनेट गिवन है। तो इस पॉइंट का पोजीशन वेक्टर मान लो आपको दे दिया स्मॉल ए, और ये वाला जो वेक्टर है ये भी मान लो आपको दे दिया स्मॉल बी। तो आप इस लाइन की इक्वेशन को कैसे लिखोगे? लाइन की इक्वेशन को हमेशा ऐसे लिखते हैं, देखो इक्वेशन ऑफ लाइन, ठीक है, इक्वेशन ऑफ लाइन आ जाएगा r equal to point plus lambda times direction. This is the equation of straight line, this is the equation of straight line. अब आप बोलोगे सर यही क्यों होता है, ये तो, ये तो कोई भी पढ़ा देगा, मतलब कोई अगर मान लो बोर्ड एग्जाम या हमारे जो स्कूल के टीचर है उन्होंने भी ये तो बता दिया। आज तक जो हमें नहीं पता है वो ये कि ये आया कहां से, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे डेरिवेशन भी अगर आप चाहते हो तो बता सकता हूं, लेकिन उसके लिए आप लोगों को एक काम करना पड़ेगा। हमने बचपन में भी स्ट्रेट लाइंस पढ़ा है, राइट? बचपन में जब हमने स्ट्रेट लाइन पढ़ा था तो ऐसा पढ़ा था ना कि अगर एक स्ट्रेट लाइन है उसके ऊपर टू डी ज्योमेट्री में, आप मुझे टू डी का बता दो, थ्री डी का मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो डील डन करते हैं, <laughs> ठीक है। टू डी का आप बताओ, थ्री डी का मैं आपको बताऊंगा, डील डन, <laughs> ठीक है। तो टू डी में अगर मान लो कि आपको एक पॉइंट गिवन है और टू डी में स्लोप गिवन होता था, यस और नो, यहां पे स्लोप जैसी कोई भी चीज नहीं होती है। थ्री डी में बेसिकली डायरेक्शन वेक्टर होता है, टू डी में स्लोप होता है। टू डी में जिसको हम स्लोप बोलते हैं उसी को थ्री डी में, थ्री डी में क्या होता है, डायरेक्शन वेक्टर होता है। तो यहाँ पे एक पॉइंट गिवन है, डायरेक्शन वेक्टर गिवन है, डायरेक्शन बोल सकते हो या डायरेक्शन वेक्टर बोल सकते हो या ऐसा भी बोल सकते हो one vector which is in the direction of line, एक ही बात है, ठीक है। यहां पे आपको पॉइंट गिवन है, स्लोप गिवन है। तो हम बोलते थे ना बचपन में, बचपन में यही तो करते थे, इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन, तो हम ऐसे लिखते थे बहुत खुशी खुशी, y minus y one equal to slope into x minus x one, ठीक है। लेकिन क्या मुझे कोई ये बता सकता है कि ये कहां से आया? ये ऐसा ही क्यों करते हैं, y माइनस वाई टू क्यों नहीं करते, या y माइनस एम क्यों नहीं करते, या y बाई एक्स क्यों नहीं करते, यही क्यों करते बार बार? इसका लॉजिक क्या है, ये कहां से आया, ये वाली जो चीज है ये कहां से उत्पन्न हो गई? ये तो आपने रट्टा मार लिया कि भाई हाँ ऐसे ही होता है। <laughs> ऐसे रट्टा नहीं मारना होता है। अगर आपको इस का लॉजिक पता है ना तो मैं आपको इसका लॉजिक बता सकता हूँ, बट अगर इसका लॉजिक नहीं पता है तो फिर इसका भी नहीं बता सकता हूँ, <laughs> ठीक है। तो बेसिकली ये कहाँ से आया, ये हम ऐसे निकालते थे ना, we use to take a general point. अगर आपने ठीक से पढ़ा है तो एक जनरल पॉइंट लिया जाता है लाइन के ऊपर, कहीं पे भी ले लो आप, कहीं पे भी ले सकते हो, इधर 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 इधर, इस तरफ भी ले सकते हो, कहीं पे भी एक जनरल पॉइंट ले लो लाइन के ऊपर। तो मान लो मैंने एक जनरल पॉइंट ले लिया एक्स कॉमा वाई, जो कि लाइन के ऊपर लाई कर रहे हैं।
अब हम इसका स्लोप कंपेयर करते थे, क्या कंपेयर करते हैं? स्लोप। स्लोप कैसे आएगा? Y two minus y one, y two minus y one upon x two minus x one, यही तो फॉर्मूला होता है। टू पॉइंट फॉर्म से स्लोप निकाला और स्लोप मुझे क्वेश्चन में भी गिवन है, तो यहां से आता था। अब चमका कि ये, अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो वही आ गया ना, y minus y one equal to slope into x minus x one. तो बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है भाई, देखो जहां पे आप सोचना बंद करते हो ना, वहां से जेई वाले सोचना स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपको बेसिक चीजें नहीं पता होती है ना तो आगे चल के दिक्कत आती है। बेसिक क्लियर है? ऐसे करके मतलब जनरल पॉइंट अज्यूम करते थे, याद आया? अगर वहां पे जनरल पॉइंट अज्यूम करते थे तो यहां पे भी करो ना, ठीक है। मान लो एक जनरल पॉइंट मैंने अज्यूम कर लिया, यहां पे जनरल पॉइंट का पोजीशन वेक्टर अज्यूम कर लिया मैंने आर, यहां पे आर करते हैं, वहां पे एक्स वाई होता है, इधर आर से रिप्रेजेंट करते हैं जनरली, ठीक है। तो ये एक जनरल पॉइंट मैंने अज्यूम कर लिया। अगर मैंने जनरल पॉइंट अज्यूम कर लिया तो अब मैं ये बोल सकता हूं ना कि ये वाला जो वेक्टर है, वेक्टर ए बी आपको दिख रहा होगा एक, और एक आपको वेक्टर बी दिख रहा होगा, और ये दोनों पैरेलल है। यस और नो? डायग्राम को ध्यान से देखो, एक वेक्टर ए बी है जो कि ए और बी पॉइंट को हमने ज्वाइन कर दिया, और एक ये डायरेक्शन वेक्टर है बी वेक्टर स्मॉल बी जो है, ठीक है, और ये दोनों पैरेलल है। और हमने अभी अभी वेक्टर अलजेब्रा की क्लास कल ही हुई थी, है ना, उसमें पढ़ा था ना कि if two vectors are parallel they are proportional, if two vectors are parallel they are proportional. और ए बी वेक्टर कैसे आएगा? बी माइनस ए, तो बी का पोजीशन वेक्टर क्या है? आर, और ए का पोजीशन वेक्टर क्या है? Small a. This is equal to lambda B. तो आ गया ना r is equal to A plus lambda B, जो हम रट्टा मार के बैठते हैं। एक्चुअली वैसे रट्टा भी मार लोगे तो कोई बुराई वाली बात वैसे है नहीं, ठीक है, बट बेसिक्स पता होना चाहिए, इसीलिए मैंने बता दिया, <laughs> ठीक है। तो यहाँ पे अल्टीमेटली तो आपको यही ध्यान रखना है कि अगर आपको लाइन की इक्वेशन लिखनी है, लाइन की इक्वेशन होती है A plus lambda B where A is the point, एक पॉइंट आपको गिवन होना चाहिए लाइन के ऊपर, and B is the direction vector. Direction vector भी आप इसको बोल सकते हो या ऐसा भी बोल सकते हो, any one vector which is in the direction of that particular line. तो आई होप कि ये चमका होगा, ये कहां से आता है, ठीक है, r equal to A plus lambda B. अब जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल, थोड़ा सा एग्जाम्पल लेके करते हैं, मान लो कि एक पॉइंट आपको गिवन है one comma minus two comma three और एक वेक्टर गिवन है which is two I cap plus three J cap minus four K cap. तो इस लाइन की इक्वेशन लिख के बताओ, आपको एक पॉइंट गिवन है और डायरेक्शन भी गिवन है, तो लाइन की इक्वेशन कैसे लिखेंगे? लाइन की इक्वेशन ऐसे लिखेंगे, r equal to point, point क्या है? पॉइंट है I cap minus two J cap plus three K cap, ठीक है, ये पॉइंट हो गया। सब कुछ आपको वेक्टर में, इसीलिए इसको बोलते हैं वेक्टर फॉर्म। ये जो स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन हम लिखते हैं ना, r equal to point plus lambda times direction, इसको बोलते हैं वेक्टर फॉर्म, क्योंकि सब कुछ वेक्टर वेक्टर में खेल रहे हैं हम, ठीक है। So point plus lambda times direction, direction क्या है? डायरेक्शन है two I cap plus three J cap minus four K cap.
ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं equation of straight line in vector form. This is nothing but इस पर्टिकुलर स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है ये, point plus lambda times direction. Lambda कुछ भी हो सकता है, any real number, it is a scalar basically. ठीक है, और इसी को कार्टेशियन फॉर्म में लिखना है तो स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन को आप कार्टेशियन फॉर्म में भी लिख सकते हो। स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन को कार्टेशियन फॉर्म में कैसे लिखेंगे, तो वो भी आप इसी वाले लॉजिक से आ जाओ। जो ए बी वेक्टर है वो पैरेलल टू बी है। अब देखो इसी को थोड़ा अलग स्टाइल से करूं मैं, इसी चीज को एक दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, क्योंकि हमने पढ़ा था कि अगर दो वेक्टर पैरेलल है तो वो प्रोपोर्शनल है। और इसी को अगर कार्टेशियन फॉर्म में करना है, कार्टेशियन फॉर्म में क्या होता है, पोजीशन वेक्टर गिवन नहीं है आपको, basically instead of giving position vector आपको कोऑर्डिनेट्स दे देंगे। जैसे मान लो कि इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स गिवन है x one y one z one, ठीक है, इसके कोऑर्डिनेट्स दे दिए, इसके कोऑर्डिनेट्स आप अज्यूम करोगे, ये तो जनरल पॉइंट है तो जनरल पॉइंट आपने अज्यूम कर लिया। और ये जो डायरेक्शन है, ये डायरेक्शन भी आपको इस फॉर्मेट में दे देंगे। जैसे मान लो ये वाला जो वेक्टर है ना, ये आपको गिवन है a i cap plus b j cap plus c k cap, right, yes और नो। तो अब हम यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या यूज कर रहे हैं, हम कॉन्सेप्ट ये यूज करें कि ये जो ए बी वेक्टर है, A B vector is actually parallel to this vector a i cap plus b j cap plus c k cap. और अगर दो वेक्टर पैरेलल है देन दे आर प्रोपोर्शनल। अब ये ए बी वेक्टर क्या आएगा, ए बी वेक्टर यही आएगा ना, x minus x one, y minus y one और z माइनस जेड वन। और प्रोपोर्शनल मतलब रेशियो सेम होगा, ठीक है। Two vectors are parallel then they are proportional. If two vectors are parallel then they are, so this is also the equation of straight line. लेकिन इसमें क्या कोऑर्डिनेट्स यूज करें हमने, और ये जो एबीसी है वो डायरेक्शन रेशियो है, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं कार्टेशियन फॉर्म, इसको बोला जाता है कार्टेशियन फॉर्म। जैसे मान लो इस एग्जांपल में बताओ, ये पॉइंट है ना, तो x minus x one, y minus minus two आ जाएगा यहाँ पे, और z माइनस थ्री, और नीचे क्या क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा टू, ये डायरेक्शन रेशियोज या डायरेक्शन वेक्टर है बेसिकली, बट आप इसको डायरेक्शन रेशियोज में कन्वर्ट कर सकते हो ना, दिस दिस एंड दिस, तो उसको नीचे चिपका दो टू थ्री और माइनस फोर, ठीक है, ये चमक गया ना, तो ये कार्टेशियन फॉर्म आ गया। इक्वल टू लैम्डा भी आप लिख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो इसको बोलते हैं Cartesian form. This is the equation of straight line in Cartesian form, this is the equation of straight line in vector form. Clear एकदम? यस। कैसे लिखते हैं कार्टेशियन फॉर्म में, वेक्टर फॉर्म में, वो सब क्लियर है। इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन अपना डन है। अब और आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं एंगल बिटवीन टू लाइंस। तो अभी अभी हमने पढ़ा था ना कि अगर दो लाइन के बीच का एंगल निकालना है तो कैसे निकालेंगे। मान लो एक एल वन है, एक एल टू है, उनके बीच का एंगल निकालना आपको, तो आपको ये this is nothing but direction ना, ये पॉइंट होता है, point plus lambda times direction, point plus lambda times direction. तो दो लाइन की इक्वेशन यहाँ पे आपको गिवन है क्वेश्चन में, L one L two, this is point, point plus lambda times direction, ये भी है point plus mu times direction. तो आपको इस लाइन का डायरेक्शन वेक्टर पता है, इसका भी डायरेक्शन वेक्टर पता है, उनके बीच में एंगल निकाल लो। तो जो डायरेक्शन डायरेक्शन होता है उनके बीच में एंगल निकाल लिया करो, ठीक है। So if you want to find out angle between two lines, just find out angle between their direction vectors, one comma two comma two, इसका A dot B by A B चमक गया ना, तो इन दोनों का डॉट कर दो, थ्री टू सिक्स, और नीचे कितना आ जाएगा, नीचे दोनों का मैग्नीट्यूड वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, और थ्री का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, सिक्स का स्क्वायर। तो यहाँ से निकाल लोगे क्या, कितना आएगा ये finally, three plus four seven, seven और ट्वेल्व नाइनटीन आ रहा है, और नीचे कितना आ जाएगा थ्री और ये, ये सेवन आ जाएगा मेरे ख्याल से, है ना, तो ट्वेंटी वन। तो कॉस थीटा का वैल्यू आ रहा है नाइनटीन बाई ट्वेंटी वन, मतलब थीटा आ जाएगा cos inverse nineteen by twenty one. So this is the angle between two straight lines, ठीक है। दो स्ट्रेट लाइन के बीच में एंगल कैसे निकालते हैं, if you want to find out angle between two lines जिनकी इक्वेशन गिवन है, तो आप उनके डायरेक्शन के बीच में एंगल निकाल लो, सिंपल एज दैट, ठीक है। A dot B by A B, clear है ना। और आगे बढ़ते हैं। अब इसमें कभी-कभी क्या करते हैं ना, साइन थीटा का वैल्यू पूछ लेंगे, तो ये सब तो हैंडल कर लोगे ना। कॉस थीटा का वैल्यू अगर ये है तो साइन थीटा का वैल्यू नहीं निकाल पाओगे क्या? Sine square theta plus cos square theta one होता है, ट्राइंगल बना के निकाल लेना नहीं तो, ठीक है। तो साइन थीटा का वैल्यू कभी-कभी पूछ लेते हैं, ऐसा बोलेंगे कि theta is the angle between two lines, then find out sine theta, <laughs> ठीक है, तो कर लेना वो भी। और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब आते हैं अगले टॉपिक पे, पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स। जैसे वहां पे पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स होता है टू डी में, तो थ्री डी में भी होगा ऑब्वियसली। तो अगर कोई भी, जैसे मान लो ये स्ट्रेट लाइन आपको गिवन है कार्टेशियन फॉर्म में, और ये वाली जो स्ट्रेट लाइन आपको गिवन है ये आपको गिवन है वेक्टर फॉर्म में, तो मैं आपको दोनों में ही बता देता हूं। अगर आपको कार्टेशियन फॉर्म में पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स चाहिए तो कैसे करेंगे, और वेक्टर फॉर्म में अगर आपको कार्टेशियन चाहिए तो कैसे करेंगे। तो कार्टेशियन फॉर्म में ऐसा होता है कि आप इक्वल टू लैम्डा ले लो और यहां से एक्स, वाई और जेड का वैल्यू निकाल लो, पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स आ जाएंगे, है ना। इस लाइन के ऊपर, जैसे ये एक लाइन है, ये क्या है, इसका डायग्राम बनाओगे, इट इज अ लाइन, ये एक लाइन है। इस लाइन के ऊपर अगर मुझे एक जनरल पॉइंट अज्यूम करना है ना, तो मैं ऐसे अज्यूम नहीं करूंगा एक्स वाई जेड, ये तो पुराना तरीका हो गया ना, इसमें तीन तीन वेरिएबल है, तीन तीन वेरिएबल के लिए आपको तीन तीन इक्वेशन भी बनानी पड़ेगी, फिर सॉल्व करना पड़ेगा, तो ये लेंदी तरीका है। तो अगर आपको कभी भी कोई ऐसा इंसान आके बोले ना कि एक लाइन के ऊपर एक जनरल पॉइंट अज्यूम करो, तो आपको पैरामेट्रिक में करना चाहिए।
उसमें एक ही वेरिएबल आएगा लैम्डा, है ना। तो whenever you want to assume a point on a line, parametric में किया करो, ऐसे मत किया करो एक्स वाई जेड, ये बकवास तरीका है, ऐसे कभी नहीं करेंगे। जब भी आपको एक जनरल पॉइंट अज्यूम करना है इस लाइन के ऊपर, इस लाइन के ऊपर मुझे एक जनरल पॉइंट अज्यूम करना है, तो मैं कैसे अज्यूम करूंगा, थ्री लैम्डा माइनस एक्स का वैल्यू निकालो, इन दोनों को इक्वेट कर दो, एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा three lambda minus three, Y का वैल्यू आ जाएगा फाइव लैम्डा प्लस वन, और जेड का वैल्यू आ जाएगा फोर लैम्डा माइनस थ्री। तो बस ऐसे अज्यूम करेंगे। और सिमिलरली ये वाली लाइन के ऊपर, ये जो दूसरी वाली लाइन है उसके ऊपर मुझे एक जनरल पॉइंट अज्यूम करना है, तो यहां पे कैसे करेंगे जनरल पॉइंट अज्यूम, तो यहां पे जो आई कैप वाले टर्म्स है उनको क्लब कर लो, जैसे इधर वन है और इधर से टू लैम्डा है, तो वन प्लस टू लैम्डा आ जाएगा, समझ गया ना। जे कैप जे कैप वालों को क्लब कर लो, इधर वन है और इधर माइनस लैम्डा है, वन माइनस लैम्डा, और यहाँ पे के कैप तो है नहीं तो जीरो हो गया, है ना, तो zero plus zero plus lambda आ जाएगा, तो बस ये आ गया, समझ गया ना। तो पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स के लिए आई कैप वालों को क्लब कर लो, जे कैप वालों को क्लब कर लो और के कैप वालों को क्लब कर लो, ये पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स आ गए। अगर आपको वेक्टर फॉर्म में गिवन है तो भी आप पैरामेट्रिक में पॉइंट अज्यूम कर सकते हो, और कार्टेशियन फॉर्म में गिवन है लाइन तो भी आप पैरामेट्रिक में पॉइंट अज्यूम कर लोगे। पॉइंट अज्यूम कैसे करते हैं वो क्लियर है, ठीक है। अब लैम्डा का वैल्यू अगर आ गया तो ये पूरा पॉइंट ही आ जाएगा, तो एक ही वेरिएबल है, ये आपको इजी पड़ेगा कैलकुलेशन वाइज, ठीक है। चलो और आगे बढ़ते हैं। अगर दो लाइन पैरेलल है तो हमें कैसे पता चलेगा दो लाइन पैरेलल है? उनके जो डायरेक्शन वेक्टर्स है, मतलब angle between two straight lines is same as the angle between their direction vector. तो अगर दो लाइन पैरेलल है या नहीं मुझे पता लगाना है। मान लो दो लाइन की इक्वेशन आपको पकड़ा दी और बोलेंगे चेक करो पैरेलल है परपेंडिकुलर है क्या है, तो आप तो सिंपल दोनों का डायरेक्शन देख लेना। इसका डायरेक्शन वेक्टर गिवन है मान लो बी वन, इसका गिवन है बी टू। अगर वो B one B two parallel है तो लाइन भी पैरेलल होगी। और सिमिलरली यहां पे अगर बी वन और बी टू परपेंडिकुलर है तो लाइन भी परपेंडिकुलर होगी, ठीक है। मतलब B one dot B two आपको जीरो चेक करना पड़ेगा। अगर इसका वैल्यू जीरो आ रहा है तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि जो बी वन वेक्टर है वो perpendicular to B two vector है, और अगर ये परपेंडिकुलर है तो लाइन भी परपेंडिकुलर है। समझ गया ना। अगर बेसिकली इनके बीच में एंगल 90 डिग्री का है तो लाइन के बीच में भी एंगल 90 डिग्री का होगा। तो if two lines are parallel their direction vectors are also parallel. If two lines are perpendicular the direction vectors are also perpendicular, ठीक है। तो यही बेसिक कॉन्सेप्ट है। <coughs> ओके, अगला कॉन्सेप्ट क्या है? अगला कॉन्सेप्ट पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कैसे निकालेंगे? तो मान लो कि अगर आपको दो लाइन पकड़ा दी, अब ये बहुत कैलकुलेटिव होता है, ठीक है, थोड़ा ध्यान से करना।
आपको क्या करेंगे, दो लाइन पकड़ा देंगे, एक लाइन ये वाली है और एक लाइन ये वाली है, है ना, और आपको बोलेंगे कि पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। तो इन दोनों का जाहिर सी बात है कि भाई अगर दो लाइन है तो उनका कुछ ना कुछ पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन भी आएगा। एक ये ग्रीन वाली लाइन है मान लो, और एक ये ब्लू वाली लाइन है। हमें क्या निकालना है, आपको प्रॉब्लम स्टेटमेंट समझ में आ रहा है ना, हमें ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना है। तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कैसे निकाले, तो उसका तरीका क्या होता है, उसका तरीका ये होता है कि आप इसको लैम्डा ले लो और इसको म्यू ले लो, फिर आप एक्स एक्स वाई वाई और जेड जेड को इक्वेट कर दो। यही मेथड है, मेथड सीखो। मेथड क्या है, इसको लैम्डा ले लिया मैंने, इसको म्यू ले लिया। अब देखो यहां से एक्स निकालो तो एक्स का वैल्यू आएगा सिक्स लैम्डा प्लस टू, और यहां से एक्स निकालो तो ये आएगा सिक्स म्यू माइनस वन, ठीक है। सिमिलरली वाई वाई निकालो, एक्स एक्स को इक्वेट करो, वाई वाई को इक्वेट करो, जेड जेड को इक्वेट करो, ठीक है। तो minus eight lambda plus one और यहां से सेवन म्यू माइनस टेन ये आ गया। और जेड और जेड को इक्वेट कर देना तो ten lambda minus two this is equal to minus two mu, है ना, minus two mu plus five. अब लेकिन ये तो तीन तीन इक्वेशन है, वेरिएबल तो दो ही है, लैम्डा और म्यू। तो सिंस दो ही वेरिएबल है तो यहां पे आपको क्या करना पड़ेगा, ये तीन इक्वेशन है, पहली इक्वेशन ये, दूसरी इक्वेशन ये, तीसरी इक्वेशन ये, तीन इक्वेशन लेकिन दो ही वेरिएबल। दो वेरिएबल के लिए तो दो इक्वेशन ही काफी है। तो आप यहां पे क्या करोगे, आप किसी भी दो इक्वेशन को सॉल्व कर लो, जो भी आपको आसान दिख रही है ना। जैसे मान लो कि मुझे ये वाली और ये वाली थोड़ी इजी लग रही है, आप किसी भी दो इक्वेशन को सॉल्व कर लो। क्या करोगे आप, किसी भी दो इक्वेशन को आप सॉल्व कर लो, तो वहां से लैम्डा और म्यू का वैल्यू आ जाएगा, और फिर उसको तीसरी इक्वेशन में पुट करो। अगर वो सेटिस्फाई करता है, अगर वो सेटिस्फाई करता है तब ये जो दोनों लाइन है वो इंटरसेक्टिंग होगी, अदरवाइज तो ये इंटरसेक्ट ही नहीं करेगी। भाई थ्री डी है ना ये, थ्री डी में ऐसा भी पॉसिबल है कि भाई दो लाइन है वो इंटरसेक्ट ही नहीं कर रही है। एक लाइन मान लो ऐसी जा रही है, ठीक है, ये एक लाइन है और दूसरी लाइन ऐसी चली गई, ये ऐसी लाइन है और ये ऐसे जा रही है, इंटरसेक्टिंग नहीं है, है ना। इनको हम आगे चल के बोलते हैं स्क्यू लाइंस। तो स्क्यू लाइंस के बारे में पढ़ेंगे अभी, बट आपको क्या करना है, आपको कोई भी दो इक्वेशन सॉल्व करनी है, वहां से लैम्डा और म्यू आएगा, जो भी लैम्डा और म्यू का वैल्यू आ जाए ना वो तीसरी इक्वेशन में पुट करो। अगर सेटिस्फाई किया then only two lines are intersecting, तभी हम पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाल सकते हैं। अगर सेटिस्फाई नहीं किया तो, अगर सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, मान लो हमने पुट किया और सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, सेटिस्फाई नहीं कर रहा है मतलब आप बोल दोगे कि lines are lines are not intersecting, इंटरसेक्टिंग है ही नहीं, लाइंस इंटरसेक्टिंग है ही नहीं, ठीक है, लाइंस आर नॉट इंटरसेक्टिंग, दोनों लाइन इंटरसेक्ट ही नहीं करेगी तो काहे का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, जब इंटरसेक्ट करेगी तभी तो आएगा ना पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, मतलब इसमें कोई आंसर नहीं आएगा। आपको ये बोलना पड़ेगा कि लाइन इंटरसेक्टिंग ही नहीं है और तुम पूछ रहे हो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, तो कहाँ से बताएँगे हम, ठीक है। तो आप सॉल्व करो, जैसे फॉर एग्जाम्पल किसी ने सॉल्व किया क्या, लैम्डा और म्यू का वैल्यू निकाला यहाँ से, निकालो, सारी कैलकुलेशन मेरे से ही करवाओगे क्या? तो लैम्डा और म्यू का वैल्यू निकालो, कितना कितना आएगा लैम्डा और म्यू का वैल्यू, निकालो, निकालो एक बार सॉल्व करना है और फिर उसमें पुट करके चेक करना है। अगर सेटिस्फाई कर गया तो बहुत बढ़िया, नहीं सेटिस्फाई किया तो हम बोल देंगे कि lines are not intersecting. One by two आ रहा है, वन बाई टू क्या आ रहा है, लैम्डा, लैम्डा वन बाई टू आ रहा है। लैम्डा अगर वन बाई टू है तो म्यू का वैल्यू वन आ जाएगा, फिर ये आ रहा होगा, देखो एक बार चेक करो, ये आ रहा है, और ये यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दो, इसमें सब्सटीट्यूट करेंगे तो ten lambda, ten into lambda minus two, और म्यू का वैल्यू वन है ना, तो माइनस टू प्लस फाइव, तो क्या ये बराबर है? ये देखो बराबर है, राइट, क्योंकि ये भी आएगा फाइव माइनस टू थ्री, और ये भी आ रहा है फाइव माइनस टू, ये भी थ्री है और ये भी थ्री है, तो सेटिस्फाई कर रहा है ना। और अगर सेटिस्फाई कर रहा है मतलब लाइंस इंटरसेक्टिंग तो है, इतना कंफर्म हो गया कि भाई दोनों लाइन इंटरसेक्टिंग है, मतलब कुछ ना कुछ पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आएगा। बट अभी तक आपने पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बताया नहीं, <laughs> ठीक है, तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कैसे निकाले? कंफर्म तो हो गया, ठीक है कि भाई लाइन इंटरसेक्टिंग है, अब पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कैसे निकालेंगे? तो उसके लिए आपको क्या करना होता है, या तो लैम्डा या म्यू किसी एक का वैल्यू पुट कर दो यहाँ पे, किसी एक का कर सकते हो आप, दोनों का करने की जरूरत वैसे है नहीं, किसी एक का ले लो। लैम्डा का वैल्यू वन बाई टू आ गया है और म्यू का वैल्यू वन आ गया है, तो किसी एक इक्वेशन को यूज करके एक्स वाई जेड निकाल लो, दोनों से आपका आंसर सेम ही आएगा। जैसे यहाँ से अगर आप निकालोगे तो कितना आएगा, सिक्स इंटू वन और माइनस वन तो फाइव आ जाएगा, है ना, सिक्स माइनस वन बेसिकली। यहाँ से वाई निकालो तो वाई का वैल्यू आएगा seven minus ten, minus three आएगा, और फिर जेड निकालो, जेड आएगा माइनस टू प्लस फाइव, तो ये प्लस थ्री आ जाएगा। सिमिलरली अगर आप यहाँ से भी निकालोगे ना एक्स वाई जेड, तो यही आ रहा होगा, आप चेक कर लो, सेम ही आएगा। तो अल्टीमेटली या तो लैम्डा या म्यू किसी एक का वैल्यू पुट कर दो किसी भी एक इक्वेशन में और वहाँ से एक्स वाई जेड निकाल लो, वही आपका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है। चमक गया क्वेश्चन। अब ऐसा आ जाएगा एग्जाम में कि point of intersection is alpha beta gamma, then find out the value of alpha plus beta plus gamma, तो आंसर आ जाएगा फाइव। चमक गया ना, तो ऐसा क्वेश्चन बन सकता है। क्लियर एकदम, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है।
और आगे बढ़ते हैं, अब अगले कॉन्सेप्ट पे आते हैं, that is foot of perpendicular image. ये सब कैसे निकालेंगे, तो आपको क्या करेंगे, ये अगेन वैसा ही जैसा टू डी में हम करते थे। टू डी में भी तो ऐसा होता था ना कि एक लाइन दे दी, एक पॉइंट दे दिया और आपसे पूछेंगे फुट ऑफ परपेंडिकुलर बताओ ये, लेकिन वो टू डी था, ये थ्री डी है, <laughs> ठीक है, इतना ही फर्क है। तो ऑब्वियसली मेथड का भी फर्क आ जाएगा, यहाँ पे सब कुछ वेक्टर और थ्री डी में चलता है। तो यहाँ पे फुट ऑफ परपेंडिकुलर कैसे निकालेंगे, ये पॉइंट आपको गिवन है, this point is given, x naught y naught z, ये दे देंगे, लाइन की इक्वेशन दे देंगे, नीचे वाली जो लाइन है उसकी इक्वेशन गिवन है आपको। ये कार्टेशियन फॉर्म में भी दे सकते हैं, वेक्टर फॉर्म में भी दे सकते हैं, तो आप वो तो इंटर कन्वर्टेबल होता है, तो आप कन्वर्ट भी कर सकते हो। तो लाइन की इक्वेशन गिवन है, पॉइंट गिवन है, और आपको निकालना है फुट ऑफ परपेंडिकुलर। अब इसका देखो कोई फॉर्मूला नहीं होता है, इसका एक मेथड होता है, वो मेथड आप यहाँ पे लिख लो। मेथड क्या है, स्टेप नंबर वन, ये वाला जो फुट ऑफ परपेंडिकुलर है ये मुझे निकालना है, पॉइंट क्यू मुझे निकालना है, राइट। तो मेथड यही है, पहला स्टेप ये है कि पॉइंट क्यू को आप पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट्स में अज्यूम करो, ठीक है। फिर सेकेंड स्टेप ये है कि पी क्यू वेक्टर निकालो और उसका डॉट लाइन के डायरेक्शन के साथ, है ना, डायरेक्शन ऑफ लाइन के साथ जीरो कर दो, वहाँ से आपको लैम्डा का वैल्यू मिल जाएगा। और जो भी लैम्डा का वैल्यू आपको मिल गया उसको वापस यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दो तो आपका फुट ऑफ परपेंडिकुलर आ जाएगा। ये तो मैंने आपको मेथड बता दिया है ना, ये समझ में आया कि नहीं। इस पॉइंट को पैरामेट्रिक में अज्यूम करोगे, मतलब आप इसको इक्वल टू लैम्डा कर देना और यहाँ से ऐसे अज्यूम कर लो a lambda plus x one, ठीक है, b lambda plus y one और c lambda plus z one. तो इस पॉइंट को पैरामेट्रिक में अज्यूम कर लो। फिर ये जो पी क्यू वेक्टर है, पी क्यू वेक्टर डेफिनेटली, और ये लाइन का डायरेक्शन है, लाइन का डायरेक्शन आपको गिवन है एबीसी, लाइन के डायरेक्शन में एक वेक्टर अपने को पता है, और पी क्यू वेक्टर आ जाएगा क्यू माइनस पी करके। तो पी क्यू वेक्टर और लाइन का डायरेक्शन ये परपेंडिकुलर है, इनके बीच में एंगल 90 डिग्री का है, तो इनका डॉट जीरो कर दो, यहाँ से लैम्डा आ जाएगा, और लैम्डा आ गया तो फुट ऑफ परपेंडिकुलर भी आ गया, है ना, ये समझ में आया। अब देखो इसका एक एग्जांपल लेते हैं, है ना, जो कि ऑलरेडी, अ, JEE Mains में आ चुका है और आता रहता है, हर साल ही आता है, मतलब इमेज पूछते हैं, फुट ऑफ परपेंडिकुलर पूछते हैं, ऐसे सवाल बहुत फेमस है, ठीक है, उसी को अलग-अलग स्टाइल से पूछते रहते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे foot of perpendicular of this point in this line is alpha beta gamma, तो अल्फा बीटा गामा में कुछ ऑप्शंस बना दिए, आपको बताना which of the following is not correct, ठीक है, कौन सा इनकरेक्ट है वो बताना है। तो फुट ऑफ परपेंडिकुलर निकालो, चलो कैसे निकालेंगे, ये वाला पॉइंट आपको गिवन है, ठीक है, लाइन आपको गिवन है, और आपको फुट ऑफ परपेंडिकुलर यानी कि ये वाला पॉइंट, मान लो ये P है तो ये वाला पॉइंट आपको निकालना है। लाइन की इक्वेशन आपको गिवन है, तो अगर लाइन की इक्वेशन गिवन है तो इसको इक्वल टू लैम्डा करके मान लेना और इस पॉइंट को पैरामेट्रिक में अज्यूम करो। चलो तो पैरामेट्रिक में कितना आ जाएगा, टू लैम्डा माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। इस लाइन के ऊपर एक पॉइंट अज्यूम करना है, फाइव लैम्डा प्लस वन आ जाएगा और माइनस लैम्डा माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। तो पॉइंट Q को जो कि फुट ऑफ परपेंडिकुलर है उसको मैंने पैरामेट्रिक में अज्यूम कर लिया। अब एक बार पैरामेट्रिक में अज्यूम कर लिया तो उसके बाद पी क्यू वेक्टर और लाइन का डायरेक्शन क्या है, लाइन का डायरेक्शन ये है ना, इनका डॉट जीरो कर दो। तो पहले तो पी क्यू वेक्टर आपको निकालना पड़ेगा, है ना। पी क्यू वेक्टर कैसे निकालोगे, क्यू माइनस पी करके, तो क्यू माइनस पी कर दो, this minus two lambda minus one लिखा हुआ है, दिस माइनस दिस, तो कितना आ जाएगा, टू लैम्डा माइनस थ्री आ जाएगा। सिमिलरली दिस माइनस दिस, तो फाइव लैम्डा प्लस वन आ गया, and then this minus this, तो माइनस लैम्डा माइनस सिक्स ये आ गया, और इसका डॉट जीरो कर दो, टू फाइव और माइनस वन के साथ, ठीक है। तो यहां से आपको मिल जाएगा लैम्डा। लैम्डा निकालो तो four lambda minus six, twenty five lambda है ना, डॉट प्रोडक्ट निकालना तो आता है सबको, plus lambda plus six equal to zero. तो यहां से ये सब कैंसिल हो जाएगा, कितना आ रहा है यहां से, आ, <coughs> तो ये आ गया थर्टी लैम्डा प्लस फाइव आ गया ना, thirty lambda plus five equal to zero आ गया, तो लैम्डा का वैल्यू आ गया माइनस वन बाई सिक्स, ठीक है, लैम्डा आ गया माइनस वन बाई सिक्स। और अगर lambda minus one by six है तो आप यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दो, फुट ऑफ परपेंडिकुलर आ जाएगा, ठीक है। तो फुट ऑफ परपेंडिकुलर कितना आएगा बताओ, इसमें लैम्डा का वैल्यू पुट करो, two lambda is minus one by six, minus one by six, two lambda minus one, फिर फाइव लैम्डा तो minus five by six plus one और वन बाई सिक्स, ठीक है, one by six minus one, तो ये आ जाएगा। देखो तो ये कितना है, ये माइनस फोर बाई थ्री आ जाएगा, ये वन बाई सिक्स आ जाएगा और ये माइनस फाइव बाई सिक्स, तो ये आ गया, और ये आपका अल्फा बीटा गामा है, ठीक है। तो अभी आप ऑप्शन चेकिंग कर लोगे क्या, ऑप्शन चेकिंग करोगे तो ये वाला जो ऑप्शन है ना, ऑप्शन सी, आपको पूछा which of the following is not correct, तो ये सी आएगा इनकरेक्ट वाला। वैसे भी आपको यहां से दिख गया होगा बीटा बाई गामा कितना आएगा, beta is basically one by six, gamma is basically this, तो ये तो माइनस वन बाई फाइव आएगा ना, लेकिन यहाँ पे लिख रखा है माइनस फाइव, तो ऑब्वियसली ये गलत है, मतलब जो गलत है वही सही है, <laughs> ठीक है। तो अपना जो करेक्ट आंसर है दैट इज ऑप्शन सी, ठीक है, सी आ जाएगा। क्लियर एकदम चमक गया होगा मेरे ख्याल से, सिंपल है। तो आप मेथड पे ध्यान दो, ये सब कैलकुलेशन पे कौन ध्यान देता है। आपको ये पॉइंट अज्यूम करना है पैरामेट्रिक में, इसको पैरामेट्रिक में अज्यूम कर लिया। फिर इसमें पता है मोस्ट कॉमन मिस्टेक क्या है? मोस्ट कॉमन मिस्टेक ये है कि मैंने देखा है बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं ना, इसी का डॉट जीरो, ये क्यू का डॉट जीरो कर देते हैं डायरेक्शन के साथ, क्यू का नहीं पी क्यू का, <laughs> है ना। तो पी और क्यू को सब्ट्रैक्ट कर लेना, P Q vector is Q minus P, वो क्यू माइनस पी करना भूल जाता है क्योंकि ये भी तो वैसे ही दिखता है ना जैसे पी क्यू दिखता है। तो ये मोस्ट कॉमन मिस्टेक है जो एग्जाम में होती रहती है, राइट। तो आप ये गलती मत करना, लिख लो बड़ा बड़ा स्टार मार्क करके कि पी क्यू का डॉट जीरो करना है लाइन के डायरेक्शन के साथ, ना कि क्यू का ही, क्यू का नहीं पी क्यू का, <laughs> ठीक है। ये गलती मत करना, ये हो जाता है, मतलब ये आ, हम चाहते तो नहीं है बट फिर भी हो जाता है कभी कभी। और अगर फुट ऑफ परपेंडिकुलर आ गया तो इमेज भी निकाल लोगे ना, जैसे मान लो ये पॉइंट आपके पास है ही, फुट ऑफ परपेंडिकुलर आपका आ ही गया तो इमेज भी निकाल सकते हैं, मिड पॉइंट फॉर्मूला लगा देंगे हम, राइट। ये पॉइंट अपने पास ऑलरेडी है, ये ये फुट ऑफ परपेंडिकुलर भी हमने निकाल दिया तो इमेज भी आ जाएगा। तो अगर एग्जाम में इमेज पूछा है वो भी निकाल लोगे। इमेज निकालने के लिए भी आपको फुट ऑफ परपेंडिकुलर तो निकालना ही पड़ेगा, ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं है जिससे सीधा इमेज आ जाए। इमेज के लिए भी आपको फुट ऑफ परपेंडिकुलर पहले निकालना पड़ेगा और उसके बाद मिड पॉइंट फॉर्मूला से इमेज निकाल लो, ठीक है। तो इमेज के लिए यही सेम मेथड है, कोई अलग मेथड नहीं है। पहले फुट ऑफ परपेंडिकुलर निकालो और फिर मिड पॉइंट फॉर्मूला लगाओ, सिंपल। और आगे बढ़ते हैं। अब कभी कभी ना आपसे पूछ लिया जाता है परपेंडिकुलर डिस्टेंस, मतलब फुट ऑफ परपेंडिकुलर नहीं पूछा है, they are asking perpendicular distance, मतलब ये पॉइंट दे देंगे, लाइन दे देंगे और ये डिस्टेंस बताओ आप। How to find out perpendicular distance, perpendicular distance of a point from a line. ये भी हम टू डी में पढ़ते थे ना कि पुट द पॉइंट और नीचे कुछ कुछ आता था, वो सब टू डी है, <laughs> वो यहाँ पे एप्लीकेबल नहीं है। यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला एप्लीकेबल है, P R cross B divided by B. तो ये डायरेक्ट फॉर्मूला है, इसको याद करो, ठीक है। इसके डेरिवेशन में मत जाना, बट आप सीधा सीधा इस फॉर्मूला को याद करो। इसमें ये समझना बहुत जरूरी है कि पी क्या है, आर क्या है, बी क्या है, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट, क्योंकि अल्टीमेटली सवाल आएगा तो फॉर्मूला बेस्ड ही आएगा। तो आपको ये पॉइंट गिवन है, ये लाइन की इक्वेशन गिवन है और ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस आपको निकालना है, ठीक है। तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस का फॉर्मूला होता है पी आर क्रॉस बी, इसका मैग्नीट्यूड करना पड़ेगा और नीचे बी का मैग्नीट्यूड है। अब यहां पे ये जो बी वेक्टर है वो क्या है, B vector is nothing but it is direction of line, line का डायरेक्शन, लाइन का डायरेक्शन मतलब ये नीचे वाला ए बी सी, लाइन का डायरेक्शन किधर होता है, नीचे होता है ना, तो वो लाइन का डायरेक्शन है। पी क्या है और आर क्या है, तो पी तो बेसिकली यही वाला पॉइंट है, एक्स नॉट, वाई नॉट और जेड नॉट, ठीक है ना, X naught, Y naught, Z naught वाला पॉइंट है पी।
आर क्या है? आर इज दिस पॉइंट जो कि लाइन के ऊपर है। ये वाला भी तो एक पॉइंट होता है ना, X one Y one Z one, ये लाइन के ऊपर होगा कहीं ना कहीं, X one Y one Z one, ये जो लाइन के ऊपर जो पॉइंट है ना, दैट इज आर। तो आपको बेसिकली ये जो पी आर वेक्टर है इसका डेरिवेशन भी कुछ ऐसे ही होता है कि पी आर वेक्टर का प्रोजेक्शन लिया है हमने, है ना, इसका प्रोजेक्शन लिया है इसके ऊपर, तब जाके ये, बट आप डेरिवेशन में मत पढ़ो, आप सीधा सीधा इसको याद करो। आर क्या है? R is nothing but the point which is on the line. एक पॉइंट आपको गिवन होगा लाइन के ऊपर, तो बस पी आर, पी आर आएगा आर माइनस पी करके, बाद वाला माइनस पहले वाला, ठीक है। तो पी आर आ जाएगा, पी आर का क्रॉस कर देना बी के साथ। इसके ऊपर भी एक सवाल आया हुआ है, तो डायरेक्ट सवाल आते हैं, पता नहीं क्यों, लेकिन आते हैं, <laughs> ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये सवाल है, distance of this point from the line which is passing through this point and direction भी गिवन है, तो इस पॉइंट का डिस्टेंस निकालना है। ये पॉइंट पी आपको गिवन है फोर, सिक्स और माइनस टू, इस पॉइंट का डिस्टेंस निकालना है एक लाइन से। That line is passing through this point, ये जो लाइन है ना वो इस पॉइंट से पास कर रही है और उस लाइन का डायरेक्शन भी आपको गिवन है, ठीक है। तो ये बी वेक्टर हो गया ना बेसिकली, लाइन का direction, so that is three, three और माइनस वन, तो यहां से पी आर आ जाएगा, ठीक है। ये आपका पॉइंट आर है, तो पी आर निकाल लो आप। ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस मुझसे पूछा गया है, this is what we want to find out, ठीक है। परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना है, ये डिस्टेंस फाइंड आउट करना है। तो ये डिस्टेंस कैसे निकालेंगे? डायरेक्ट फॉर्मूला है P R cross B by B, ठीक है। तो पी आर कितना आएगा? P R is R minus P, R minus P minus seven, ठीक है, फिर R minus P minus four और दिस माइनस दिस, तो फाइव आ गया, यही तो आ रहा है, ठीक है। एक बार चेक कर लो, हाँ यही आ रहा है। अब पी आर का क्रॉस करना है बी के साथ, तो ऐसे ही करेंगे ना, I J K P R, P R is this, और बी वेक्टर के साथ क्रॉस करना है, तो ये कितना आ जाएगा, I cap, uh, four minus fifteen, J cap, J cap में आ जाएगा सेवन माइनस फिफ्टीन, और के कैप, के कैप में आ जाएगा minus twenty one plus twelve, ठीक है। So ultimately this is minus eleven, यहां से ये आ जाएगा एट और ये कितना आ जाएगा माइनस नाइन, तो ये आ गया, ठीक है। This is P R cross B, this is P R cross B. और फॉर्मूला क्या है, अगर मुझे ये निकालना है तो it is magnitude of P R cross B divided by magnitude of B, ठीक है। तो मैग्नीट्यूड बताओ इसका, पी आर क्रॉस बी निकाला आपने, मैग्नीट्यूड आ जाएगा one twenty one plus sixty four plus eighty one, और बी का मैग्नीट्यूड, तो बी का मैग्नीट्यूड नाइन नाइन और वन, ठीक है। तो नाइन प्लस नाइन प्लस वन, अब ये सब सिंप्लीफाई करोगे डी आएगा, मतलब है ना, सिंप्लीफिकेशन कर लोगे रूट फोर्टीन, इसको आप सिंप्लीफाई करके देखना, आंसर क्या आएगा, ऑप्शन डी। तो सिंपल है यार ये सब, ये कैलकुलेशन भी उतना डिफिकल्ट नहीं है, डिवाइड ही करना है आपको और कुछ नहीं। फाइन, तो <laughs> सिंपल कैलकुलेशन, बेसिक मैथ्स, और बाकी तो फॉर्मूलाज है, तो ये सब फॉर्मूलाज आपको याद करने पड़ेंगे। P R cross B, P is this, R is this, B is the line का डायरेक्शन। तो सीधा फॉर्मूला लगाओ, आंसर पाओ। फाइन, और आगे बढ़े, और आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं स्क्यू लाइंस पे। तो अभी अभी हमने पढ़ा था ना कि कभी-कभी अगर आप दो लाइन का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालोगे तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आएगा ही नहीं। वहाँ से आपको ये पता चलेगा कि तीसरी इक्वेशन में सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, मतलब वो तो इंटरसेक्टिंग ही नहीं है। तो स्क्यू लाइंस क्या होती है, स्क्यू लाइंस का डेफिनेशन क्या है? स्क्यू लाइंस का डेफिनेशन है non parallel non intersecting, simple as that. ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड और कॉम्प्लेक्स डेफिनेशन हम बताते ही नहीं है। <laughs> ठीक है, क्या है ये, बहुत सिंपल है। स्क्यू लाइंस मतलब दो लाइन जो पैरेलल नहीं होनी चाहिए और इंटरसेक्टिंग भी नहीं होनी चाहिए। पैरेलल नहीं है, इंटरसेक्टिंग भी नहीं है, उसको बोलते हैं स्क्यू लाइंस। स्क्यू लाइंस मतलब दो लाइंस जो ना तो पैरेलल है, जैसे ये दोनों, एक येलो वाली एक ब्लू वाली है, क्या ये पैरेलल है? ये पैरेलल तो नहीं है। क्या ये इंटरसेक्टिंग है? इंटरसेक्टिंग भी नहीं है। नॉर्मली जब हम टू डी में पढ़ते हैं तो दो ही केसेस होते हैं ना, या तो दो लाइन पैरेलल होगी ऐसी, या वो इंटरसेक्टिंग होगी, या तो पैरेलल होगी या इंटरसेक्टिंग होगी, राइट। वहाँ पे तो दो ही, या तीसरा ज्यादा ज्यादा होता है तो कोइंसाइड, कोइंसाइडिंग लाइंस होती है, दो लाइन कोइंसाइड कर गई, तीसरा और कोई केस होता ही नहीं है। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होता है, यहाँ पे ये वाला भी स्क्यू लाइंस, स्क्यू लाइंस क्या है? Two lines which are neither parallel nor intersecting, ना तो ये पैरेलल है ना ही ये इंटरसेक्टिंग है। चमक गया ना? यस, स्क्यू लाइंस आर इस तरह की लाइंस। अब यहाँ पे एक बहुत ही फेमस फॉर्मूला है जिसके ऊपर श्योर शॉट सवाल आता ही आता है, पर्टिकुलरली JEE Mains में तो आता ही है, ठीक है। तो डेफिनेटली आप इसको बहुत अच्छे से याद कर लो। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का फॉर्मूला, इतने सारे स्टार लगा दिए, ठीक है, यस और नो, क्योंकि इसके ऊपर आता है सवाल। आप देखो मैं यहाँ पे सवाल भी यहाँ पे सारे लगा दिया है। Shortest distance between two line JEE Main 2023 है ना, यहाँ पे भी shortest distance between two lines JEE Main 2023, ये तो तेईस तेईस वाले हैं, 22 के अलग है, 21 के अलग है, ठीक है। Shortest distance between two lines है ना सवाल, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन अलग अलग शिफ्ट में आता रहता है ये, हर शिफ्ट में सेम ही सवाल आता है। Shortest distance between two lines है ना, shortest distance between two lines आते ही रहता है, ठीक है। हाँ, तो ये पढ़ लेते हैं पहले, फिर उसके बाद करेंगे। थैंक यू बीसीएन से, <laughs> ठीक है। तो ये फॉर्मूला है, इसको याद करो। अगेन डेरिवेशन इन सब में मत पढ़ना, आपको सीधा फॉर्मूला ही याद करना है, पर्टिकुलरली JEE Mains के लिए तो फॉर्मूला ही याद करना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, A two minus A one dot, ये A two A one B one B two ये सब क्या है, तो आपको दो लाइन दे देंगे, राइट, एल वन गिवन है, एल टू गिवन है, दो लाइन आपको पकड़ा देंगे।
पहली लाइन मान लो गिवन है कि A one plus lambda B one और दूसरी लाइन आपको गिवन है A two plus mu B two. तो ये बी वन बी टू क्या है, लाइन के डायरेक्शंस। ये दो लाइन आपको दिख रही है ना जो कि स्क्यूड है, ये देखो ये तो ना तो इंटरसेक्ट कर रही है और ना ही ये क्या है, ना ही ये पैरेलल है। तो अगर आपको दो लाइन गिवन है उनके बीच में अगर आपको शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना है, ठीक है, तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, ये जो डिस्टेंस आएगा ना शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, उसका फॉर्मूला होता है ये A two minus A one dot B one cross B two upon magnitude of B one cross B two. ठीक है, तो ये डायरेक्टली आप ध्यान रखना, सुपर इंपॉर्टेंट है। A two minus A one, इसका जब आप डॉट करोगे B one cross B two के साथ, तो ये तो स्केलर आएगा ना भाई। देखो जो न्यूमरेटर है वो स्केलर है, क्योंकि ये एक वेक्टर है, एक दूसरा वेक्टर है B one cross B two, दोनों का डॉट किया आपने तो स्केलर क्वांटिटी आएगी। उसका मॉड लेना है। ये वाला क्या है, ये वाला जो डंडा है ये मॉड है, मॉड वाला डंडा है, और नीचे वाला जो डंडा वो मैग्नीट्यूड है। तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है। ऊपर मॉड भी लगा हुआ है क्योंकि डिस्टेंस है ना, तो distance can never be negative, तो आपको अल्टीमेटली मॉड भी लगाना होता है। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस के फॉर्मूला में मॉड होता है क्या? होता है, यस। ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है, shortest distance is A two minus, ये ध्यान क्यों रखना है ये अभी समझ में आएगा जब सवाल करेंगे। और एक और चीज, अगर आपने शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकाला और वो जीरो आ गया, that means lines are intersecting. भाई अगर मान लो दो लाइन है उनके बीच में मैंने डिस्टेंस निकाला जीरो आ गया, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस अगर जीरो आ गया मतलब वो दोनों इंटरसेक्टिंग है, समझ गया ना। If shortest distance is equal to zero मतलब वो टच कर जाएगी ना दोनों एक दूसरे को, तो वो इंटरसेक्टिंग है। डिस्टेंस जीरो तभी तो आएगा जब एकदम मान लो एक इंसान वहां खड़ा है, एक इंसान यहाँ खड़ा है, तो कुछ डिस्टेंस है ना उनके बीच में। अब वो है ना, <laughs> तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जीरो हो गया, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जीरो हो गया मतलब लाइंस आर इंटरसेक्टिंग, समझ गया ना। और आगे बढ़ते हैं, अगर आपको दो पैरेलल लाइन के बीच में डिस्टेंस निकालना है तो कैसे निकालेंगे? How to find out shortest distance, ये वाला डिस्टेंस, ये डिस्टेंस निकालना है, shortest distance between two parallel lines. तो पैरेलल लाइंस है तो दोनों का डायरेक्शन सेम होगा ना, A one plus lambda B, ये आपको ऐसा गिवन होगा, और दूसरी लाइन भी आपको गिवन होगी A two plus mu B, दोनों का डायरेक्शन सेम होगा क्योंकि दोनों पैरेलल है, है ना। एक वेक्टर है जो इसके डायरेक्शन में है तो इसके डायरेक्शन में भी वही वेक्टर है, तो जब भी दो लाइन पैरेलल होती है उनका डायरेक्शन सेम होता है। तो अगर आपको पैरेलल लाइन के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना है then this is the formula. ये वैसा ही है जैसा वो P R cross B by B है, ये वैसे ही तो है पी आर क्रॉस बी, तो पी आर होता है आर माइनस पी, तो यहाँ पे A two minus A one है, ठीक है। तो ये ऑलमोस्ट वैसा ही फॉर्मूला है, P R cross B divided by B, yes और नो। तो ये है, ऊपर वाला भी मैग्नीट्यूड है, नीचे वाला भी मैग्नीट्यूड है। चमक गया ना। Shortest distance between two parallel lines पूछा है, यूज दिस फॉर्मूला। और अगर shortest distance between any two lines, कोई भी दो लाइन दे दी, then you can use this formula, A two minus A one, B one cross B two, ये ठीक है। इसका भी, अ, क्वेश्चंस करके देख लेते हैं फटाफट, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे आते हैं तो डेफिनेटली आपके बनने ही चाहिए। तो आप कैसे करोगे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस वाले क्वेश्चंस को? देखो आप आराम से क्या करो, क्योंकि कैलकुलेशन मिस्टेक होने के चांसेस होते हैं, और इतना चिंदी सवाल अगर आप गलत करके आ गए तो जो रिग्रेट होता है ना, वो जिंदगी भर का <laughs> रहता है, है कि नहीं भाई। एक ही तो सवाल आता है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का, वो भी गलत करके आओगे, फायदा क्या है फिर। मतलब जो बोर्ड वाले बच्चे होंगे ना, शायद अगर कोई इलेवेंथ वाला बच्चा भी दे देगा ना तो वो भी सही कर देगा <laughs> है कि नहीं। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस में कुछ है ही नहीं। तो A one A two point है, देखो पॉइंट क्या है, माइनस टू जीरो और फाइव, माइनस टू जीरो और फाइव, ये पॉइंट है। और इस लाइन के ऊपर क्या है, फोर वन माइनस थ्री, तो फोर वन माइनस थ्री। और अब यहाँ पे आपको निकालना पड़ेगा A two minus A one. तो पहले तो A two minus A one निकाल दिया करो। A two minus A one कितना आ जाएगा, सिक्स, दिस माइनस दिस तो one, this minus this minus eight, ये चमका A two minus A one, A two minus A one आ गया। इधर आप निकाल दिया करो B one cross B two, side में कहीं रफ में, ठीक है। B one cross B two कैसे निकालेंगे, आई जे के, और दोनों लाइन के डायरेक्शन जो होते हैं ना उनको बोलते हैं B one B two, one two zero. तो यहां से आएगा B one cross B two, कितना आएगा B one cross B two, B one cross B two आ जाएगा जीरो और माइनस फोर, ठीक है, जे कैप के साथ ये तो जीरो ही है, माइनस टू, और के कैप के साथ तो के कैप के साथ आ जाएगा टू प्लस टू फोर, ठीक है। तो ultimately this is minus four two और प्लस फोर, तो ये आ गया। देखो अब यहां पे एक एनवी टिप दे दूं क्या मैं, एक एनवी टिप ये होता है कि इसको B one cross B two को आप हमेशा सिंप्लीफाई कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे, अ, ये तीनों के तीनों जो नंबर है ये टू से डिवाइड हो जाएंगे, two is a common factor, तो आप टू से डिवाइड कर सकते हो, इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं, अलाउड है, आंसर आपका सेम आएगा, आंसर विल नॉट चेंज। क्या इसको सिंप्लीफाई कर सकते, इसको कर सकते हो, इसको मत कर देना। यहाँ पे हालांकि कोई कॉमन फैक्टर भी नहीं आ रहा है, बट किसी सवाल में मान लो इधर भी कुछ कॉमन फैक्टर आ रहा है, इसको सिंप्लीफाई मत करना, इसको कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये तो डायरेक्शन है ना, तो आप डायरेक्शन को सिंप्लीफाई कर सकते हो। इसको सिंप्लीफाई करके टू से डिवाइड कर दो, माइनस टू वन और टू आ जाएगा, तो instead of taking this you can take this, B one cross B two का वैल्यू ये मत लो, ये ले लो, क्योंकि ये थोड़ा सिंपलर है। तो कैलकुलेट जब आप डॉट करोगे तो छोटे छोटे नंबर्स आएंगे ना, सिक्स इंटू फोर करो ट्वेंटी फोर आता है, सिक्स इंटू टू करो ट्वेल्व ही आता है, चमक गया ना। तो थोड़ा सा कैलकुलेशन आपका रिड्यूस हो जाएगा। तो जब जब मौका मिले, सर क्या मुझे सिंप्लीफाई करना चाहिए? यस, बिल्कुल करना चाहिए, उससे आपका आंसर थोड़ा जल्दी आता है, है कि नहीं? तो सिंप्लीफाई किया करो। यस, एनवी टिप यही है, लिख लो आप साइड में, सिंप्लीफाई कर सकते हैं। B one cross B two को सिंप्लीफाई कर सकते हैं। Yes, B one cross B two को कर सकते हैं सिंप्लीफाई, इसको मत कर देना, ठीक है। अब शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कितना आएगा? शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है A two minus A one dot B one cross B two, ठीक है। वैसे तो एग्जाम में आपको फॉर्मूला लिखने की जरूरत नहीं है, बट मैं यहाँ पे आपको एकदम लिख लिख के ही समझा रहा हूँ, ठीक है। तो basically A two minus A one कितना है? A two minus A one is this, इसका डॉट करना है B one cross B two के साथ, तो दोनों का डॉट कर दोगे और नीचे इसका मैग्नीट्यूड आ जाएगा B one cross B two का, तो टू का स्क्वायर, वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, और फिर मॉड भी होता है, ठीक है, तो मॉड भी लगा दिया करो। तो कितना आएगा ये अल्टीमेटली? ये आ रहा है माइनस ट्वेल्व, ठीक है, फिर प्लस वन और माइनस सिक्सटीन, नीचे कितना है? नीचे थ्री है और मॉड, ठीक है। तो फाइनली कितना आएगा? फाइनली यहां से नाइन आ जाएगा, है कि नहीं? Nine is the final answer, option D. Finally it is option D आ जाएगा। हाँ बिल्कुल सही है, ठीक है। तो यहां पे समझ में आया ना। एक तो पहली बात तो ये कि ये जो लाइन है यहां पे तो चलो आपको ऑलरेडी स्टैंडर्ड फॉर्म में गिवन है, कभी-कभी ये जो लाइन है ये भी आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं देंगे, तो आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा पहले तो। तो लाइन को आप देख लिया करो, स्टैंडर्ड फॉर्म में होनी चाहिए। फिर आपने A two minus A one निकाला, B one cross B two निकाला, दोनों का डॉट कर दिया, नीचे मैग्नीट्यूड कर दिया और मॉड लेना होता है, ठीक है। तो बस इतना ही है, और उसको सिंप्लीफाई कर लिया करो, उससे थोड़ा सा आपका कैलकुलेशन कम पड़ेगा। और आजकल देखो, आजकल की बात करें ना तो ये वाले सवाल भी बहुत फेमस है, रिवर्स। इसमें आपको शॉर्टेस्ट डिस्टेंस गिवन है इज थर्टीन, ये चमका देखो, यही तो बोला है, shortest distance between this line and this line is thirteen. Shortest distance दे देंगे। ये सवाल और भी ज्यादा मतलब धीरे धीरे स्पीड पकड़ रहे हैं <laughs> है ना, तो ये सवाल आने के ज्यादा चांसेस है, मैं तो ये बोलूंगा, ठीक है। आगे चल के ऐसे क्वेश्चन आने के चांसेस थोड़े ज्यादा है, तो ये वाले भी आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लो भाई। देखो जो श्योर आना होता है ना, उनमें आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लिया करो, क्योंकि ये आना ही है, तो आप उसको इग्नोर मत किया करो कि यार ये तो बहुत सिंपल है, ये तो मेरे से हो ही जाएगा। एग्जाम में वही होता नहीं है, तो डोंट इग्नोर, है ना, उतना भी सिंपल नहीं होता है जब करने जाते हैं तो, तो इसलिए पूरा किया करो, कम से कम चार पांच क्वेश्चन तो होने चाहिए शॉर्टेस्ट डिस्टेंस के जो तुमने पूरे सॉल्व करे हैं, ठीक है। जैसे इसमें कैसे करेंगे बताओ, ए वन निकालो, ए टू निकालो, प्रोसीजर वही है। तो कितना आएगा, यहाँ पे आ जाएगा लैम्डा, लैम्डा थ्री और माइनस सिक्स। सिमिलरली यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा माइनस लैम्डा जीरो और सिक्स, ठीक है। अब आप निकालोगे A two minus A one, A two minus A one कितना आ जाएगा, minus two lambda minus three और ट्वेल्व, ये आ गया A two minus A one. A two minus A one आ गया तो साइड में आप क्या निकालोगे, B one cross B two. B one cross B two कैसे निकालेंगे, ऐसे आई जे के, यहाँ पे क्या है जीरो फोर वन और यहाँ पे क्या है थ्री माइनस फोर और जीरो, ठीक है। तो ये निकाल लो, यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे ये तो जीरो है, फोर आ जाएगा, ठीक है। इधर ये जीरो माइनस थ्री और इधर, इधर माइनस ट्वेल्व, ठीक है। तो ultimately we are getting four three और माइनस ट्वेल्व, ये आ गया देखो, ठीक है। B one cross B two आ गया। अब B one cross B two आ गया, A two minus A one भी आ गया। अब शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का फॉर्मूला हम लिखेंगे नहीं, सीधा डॉट कर देंगे, ठीक है। इन दोनों का डॉट कितना आएगा, इन दोनों का डॉट करोगे माइनस एट लैम्डा, फिर माइनस नाइन, ठीक है, और माइनस वन फोर्टी फोर, ये आ जाएगा। और नीचे इसका, इसका मैग्नीट्यूड, तो देखो वैसे तो अगर आपको पता ही तो चार, तीन और चार कितना होता है, पांच, और पांच और बारह कितना होता है, तेरह, तो इसका मैग्नीट्यूड थर्टीन आएगा। ये, ये चालाकी समझ में आई कि नहीं आई? अरे अल्टीमेटली जब मैग्नीट्यूड करोगे तो ऐसे ही तो करोगे ना, फोर का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस ट्वेल्व का स्क्वायर। अब ये जो फोर का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर होता है वो फाइव का स्क्वायर होता है ना, दिख गया होगा, थर्टीन ही तो आएगा, <laughs> ठीक है। तो नीचे वाले का इसका जो मैग्नीट्यूड आएगा ना वो एक्चुअली थर्टीन आएगा। तो ये सब चालाकियां अगर आपको पता है तो थोड़ा जल्दी हो जाएगा। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि मॉड होता है। अगर आप मॉड को भूल गए ना, रिवर्स क्वेश्चन में मॉड को भूल मत जाना, क्योंकि लैम्डा की दो वैल्यू आएगी, तभी तो आपको पूछा है sum of the values of lambda, sum पूछा, देखो सिग्मा पूछा है, सम करना है, sum of the values of lambda, फिर मॉड करके मल्टीप्लाइड बाई एट करना है। चमका। तो आपको शॉर्टेस्ट डिस्टेंस गिवन है, कितना गिवन है, ये जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है ये आपको क्वेश्चन में बोल रहा है कि ये थर्टीन के बराबर है, तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस को इक्वेट करना है थर्टीन से, लेकिन मॉड है तो जब मॉड हटेगा तो प्लस माइनस आएगा, ये ध्यान रखना। जब मॉड हटेगा, इसको पहली बात तो प्लस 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 कर लो क्योंकि मॉड है, ठीक है। तो अभी के लिए तो मॉड है तो मैंने प्लस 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 कर दिया, और अब जब मॉड हटेगा, अब मॉड को ओपन करो, ये कितना आ गया, ये आ गया 153, नीचे है 13, और जब ये खुलेगा तो प्लस माइनस 13 हो जाएगा। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके लैम्डा की दो वैल्यू आएगी, तो लैम्डा की दो वैल्यू क्या क्या आएगी, 8 लैम्डा इज इक्वल टू, ये उधर जाएगा ना, माइनस वन फिफ्टी थ्री और प्लस माइनस थर्टीन इंटू थर्टीन वन सिक्सटी नाइन। तो यहाँ से निकालो आप लैम्डा की दो वैल्यू कौन कौन सी आएगी, एक बार माइनस कर दो, एक बार प्लस कर दो, एक बार माइनस कर देंगे तो, तो कितना आ जाएगा, थ्री ट्वेंटी टू आ रहा है, ठीक है, एक वैल्यू तो ये आ रहा है और दूसरा वैल्यू, दूसरा वैल्यू आ जाएगा 16, है कि नहीं, दूसरा वैल्यू आ जाएगा 16, राइट। तो लैम्डा की दो वैल्यू आ जाएगी minus three twenty two divided by eight और एक है सिक्सटीन बाई एट, यही आ रहा है। लैम्डा की दो वैल्यू आ गई, और लैम्डा की अगर दो वैल्यू आ गई तो आपको क्या निकालना है, <coughs> आपको निकालना है सम, सिग्मा। सिग्मा मतलब इन दोनों को ऐड करना है, तो इन दोनों को ऐड कर दो, दिस प्लस दिस, ये सिग्मा कर दिया। और सिग्मा करने के बाद एक तो मॉड लेना है, सिग्मा करने के बाद एक तो मॉड लेना है और फिर मल्टीप्लाइड बाई 8 भी करना है, तो ये तो कैंसिल हो जाएगा। अल्टीमेटली ये कितना आ जाएगा, ये आपका 306 आ जाएगा, है कि नहीं, 306 आ रहा है क्या, ऑप्शन ए, ऑप्शन ए आ रहा है, हाँ काफी लोगों को आ गया, क्या बात है, ठीक है, option A will be the answer. तो बस शॉर्टेस्ट डिस्टेंस में दो टाइप के सवाल कर लोगे, एकदम कंफर्म करके जाओ आज ही आज, बाद की बात ही नहीं है, <laughs> ठीक है। एक तो डायरेक्ट सवाल, यहाँ पे आप बस ये चेक कर लेना कि लाइन आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में अगर गिवन नहीं है, थोड़ा बहुत रीअरेंज कर लेना और क्या, ठीक है, ऊपर नीचे कर लिया करो। एक बार स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गया फिर आपको फॉर्मूला ही लगाना है और कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं करनी है, क्योंकि 4 नंबर बहुत जरूरी है हमारे पास, ठीक है। और एक रिवर्स क्वेश्चन, जहां पे आप मॉड को हटाओगे तो हमेशा लैम्डा की दो वैल्यू आएगी, तो ऐसे क्वेश्चन अगर आएंगे तो आप थोड़ा ज्यादा, थोड़ा सतर्क रहना, ज्यादा ध्यान देना, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, अब ये सब आप कर लोगे राइट, होमवर्क, तो ये सब होमवर्क, होमवर्क ले लो क्योंकि बहुत सारे सवाल है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस वाले, तो ये होमवर्क में आप ट्राई करना, ठीक है, ये सारे के सारे। और जो 2022 वाले हैं वो भी आप कर सकते हो, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस वाले तो खैर बहुत सारे सवाल है। तो अब आई होप कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई, ठीक है। हमने एकदम स्टार्टिंग से ही, अ, एकदम डिस्टेंस फार्मूला, सेक्शन फार्मूला, सारी चीज़ें हमने पढ़ लिया यहाँ पे, ठीक है। तो डेफिनेटली 3D geometry के दो सवाल या एक सवाल जो भी आएगा है ना, वो आप डेफिनेटली कर देना और बस अपने 4 नंबर और 8 नंबर लेकर ही आना, ठीक है, क्योंकि बहुत सिंपल चैप्टर है। 3D geometry और वेक्टर अलजेब्रा ऐसा चैप्टर है जिसको बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहिए।
एकदम ढूंढ ढूंढ के पकड़ पकड़ के इसके सवाल कर देने चाहिए, ठीक है। और अब तो आपका वैसे भी सिलेबस भी रिड्यूस हो गया है, तो चैप्टर ही आधा हो गया है, <laughs> ठीक है। आधे चैप्टर से भी अगर दो सवाल आ गया तो, तो मजा ही आ जाएगा, <laughs> है कि नहीं। <laughs> ठीक है, तो इसी के साथ अब अगली क्लास में मिलेंगे। कॉम्प्लेक्स नंबर मैं बहुत जल्दी शेड्यूल करता हूँ, एक ही चैप्टर अब अपना बच गया है, दैट इज कॉम्प्लेक्स नंबर्स। तो कॉम्प्लेक्स नंबर हम करेंगे मोस्ट प्रॉब्ली ट्यूसडे को ही करेंगे, राइट। तो ट्यूसडे को कर लेंगे, ठीक है। तो बहुत जल्दी मैं उसको शेड्यूल कर दूंगा, आप एक बार उसको भी अटेंड कर लेना, सो दैट कॉम्प्लेक्स नंबर में भी कॉन्फिडेंस आ जाए। हालांकि बहुत बड़ा चैप्टर है कॉम्प्लेक्स, तो देखते हैं, है ना, उसको थोड़ा सा स्क्वीज करके, है ना, उसका थोड़ा सा इंपॉर्टेंट वाले जो टॉपिक्स है उसको हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। यस और नो? और कोई डाउट है क्या? Is there any other doubt? और कल अपना टेस्ट भी है, तो डेफिनेटली जो भी बच्चे टेस्ट सीरीज में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप कल सुबह नौ बजे है, ठीक है, टेस्ट, और वो भी फुल सिलेबस का, फुल सिलेबस का टेस्ट है कल, तो डेफिनेटली आप उसको देना स्टार्ट कर दो, क्योंकि अभी हाई टाइम हो चुका है, है ना। जितना आप डिले करते जाओगे उतना आपका ही नुकसान है, तो डेफिनेटली आप देना स्टार्ट कर दो। बहुत सारे बच्चे, मतलब मल्टीपल बच्चे देंगे तो आपको भी आइडिया लगेगा कि मैं कहाँ पे स्टैंड कर रहा हूँ। और चलो दूसरों से कम्पीट नहीं भी करते तो एक खुद का भी तो एक सेल्फ एनालिसिस होता है ना कि मेरे इतने नंबर आ रहे हैं, अब इतने मार्क्स पे आपको पता तो चल ही जाता है कि कितनी परसेंटाइल बनेगी, क्या रैंक बनेगा, राइट। तो डेफिनेटली एक बहुत अच्छा आपको आइडिया लगेगा। टेस्ट देने के बाद थोड़ा सा आपको एक मिरर दिखेगा, है ना, कि इतने नंबर आ रहे हैं, और उसको जो भी मतलब लेटेस्ट से किसी बच्चे के कम भी आते हैं तो उसको आप पॉजिटिवली लेना कि भाई देखो ये मेरी सच्चाई है, अब इसको आगे मुझे और इम्प्रूव करना है। तो जब तक आप मॉक टेस्ट देना स्टार्ट ही नहीं करोगे आपको पता ही नहीं चलेगा, आप अलग ही भ्रम में जी रहे हो <laughs> कि हमारी तो प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही है। और कुछ लोग ऐसे हैं जो एकदम अंडर कॉन्फिडेंट है कि सर मेरे से तो कुछ नहीं हो रहा है, पता चला मॉक टेस्ट दे दिया फोड़ दिया, <laughs> ठीक है, ऐसे भी बहुत बच्चे होते हैं। तो इसीलिए आप देना ज़रूर, है ना। कल सुबह नौ बजे ये स्टार्ट हो जाएगा और शाम को छः बजे तक मोस्ट प्रॉब्ली इसके वीडियो सॉल्यूशंस भी आपके आ जाएंगे, ठीक है। तो डेफिनेटली आप इसको दे देना और देने के बाद फिर इसका एनालिसिस भी हम करेंगे, शाम को करेंगे, ठीक है। चलो तो दैट इज इट, बाकी अगली क्लास में मिलेंगे, ठीक है। थैंक यू सो मच। और सेट्स एंड रिलेशंस चलो वो भी एक बार देखते हैं, है ना। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं। सेट्स एंड रिलेशंस नहीं हुआ है क्या इसमें? ठीक है, रिलेशंस में तो टाइप्स ऑफ रिलेशंस का वो वाला वीडियो देख लेना आप, एक मैंने वीडियो बनाया था, आप देख लेना उसको, बहुत इंपॉर्टेंट, मतलब उसको जरूर देखना। टाइप्स ऑफ रिलेशंस का ना एक पर्टिकुलर टाइप का pyq है जो बहुत रिपीट करता है। और अगर आपको और भी बेसिकली इस तरह की वीडियोस चाहिए तो आप मुझे बता देना, है ना। जो मोस्ट रिपीटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एक मैंने प्लेलिस्ट बनाया है, जो मोस्ट रिपीटेड होता है ना, तो JEE Main में आते रहते हैं बार बार, मतलब over a period of years. ऐसा नहीं कि खाली एक ही साल में आ गए तो बना दिया वीडियो, ऐसा नहीं है। हर साल जो आ रहा है उसी के ऊपर यहाँ पे वीडियो है। तो डेफिनेटली आप रिलेशंस का एक पर्टिकुलर टाइप का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो आजकल बहुत ज़्यादा, अ, ट्रेंड में है, तो उसको आप डेफिनेटली देख लेना। उसी से मेरे ख्याल से तो चार नंबर आ जाएंगे, <laughs> ठीक है, और कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। फाइन, चलो ठीक है ना, बाकी टेस्ट दे देना आप कल, तो मिलते हैं फिर। Thank you so much, bye.